हेलो दोस्तों, welcome to Success Plus Academy. मैं हूं सोहन चौधरी और दोस्तों आप सभी को शायद पता होगा कि हमारी RS Sharma की ancient history की बुक रिसेंटली स्टार्ट हुई है, जिसमें हम प्राचीन भारतीय इतिहास को RS Sharma की किताब के थ्रू पढ़ रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि RS Sharma की जो किताब है ancient history की, वो पहले ओल्ड एनसीईआरटी में क्लास इलेवंथ की टेक्स्ट बुक हुआ करती थी और ये रिकमेंड किया जाता है कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट पीएससी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या नेट जेआरएफ जैसे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस बुक को ज़रूर पढ़ें। इसका एक डिटेल वर्जन भी है जो कि RS Sharma ने छापा था ऑक्सफोर्ड पब्लिकेशन के जरिए, जिसका नाम है इंडियाज एंशिएंट पास्ट। इसमें और डिटेल में दिया गया है, दो तीन चैप्टर इसमें अतिरिक्त दिए गए हैं। तो ये वाली बुक हम कवर कर रहे हैं जिसमें आपको एक डीप एनालिसिस मिलेगा ancient history का। इसके दो चैप्टर तो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं और तीसरे चैप्टर का भाग वन कंप्लीट हो चुका है, भाग टू अब हम डिस्कस करेंगे, जिसमें हम पहले वीडियो में हमने डिस्कस किया था प्राचीन भारतीय इतिहास की समय रेखा और बेसिक टर्मिनोलॉजीज कि हम प्राचीन भारत को जब पढ़ते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ों का हमें ध्यान रखना है और कहाँ से कहाँ तक हमें ancient history को पढ़ना है। उसके बाद जो लेक्चर टू था और चैप्टर वन था उसमें हमने ये जाना कि प्राचीन भारतीय इतिहास को हम पढ़ते क्यों हैं, उसका महत्व क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है, पर्पज़ क्या है हमारा इतिहास पढ़ने का। उसके बाद हमने जो चैप्टर टू है जो कि लेसन नंबर थ्री था, इसमें हमने ये डिस्कस किया कि आधुनिक इतिहासकार जिन्होंने प्राचीन भारतीय इतिहास को लिखा, हालांकि आधुनिक इतिहासकारों ने ही सब कुछ लिखा है, चाहे प्राचीन भारतीय इतिहास की बात करें, चाहे मध्यकालीन भारतीय इतिहास की बात करें, चाहे आधुनिक भारतीय इतिहास की बात करें, उसको कंस्ट्रक्टिव वे में उन्होंने ही लिखा है। उससे पहले अलग-अलग लोग लिखते थे, अलग-अलग जानकारियां लिखते थे, लेकिन जो आज इतिहास हम पढ़ते हैं वो आधुनिक इतिहासकारों का लिखा हुआ है। तो उनका दृष्टिकोण क्या है, उन्होंने जब इतिहास लिखा तो हर एक व्यक्ति की अपनी अपनी आइडियोलॉजीज होती हैं, अपने अपने एजेंडाज होते हैं, तो किस तरह से उन्होंने इतिहास लिखा और उनके इतिहास को किस तरह से कैटेगराइज किया जा सकता है उसके बारे में हमने डिस्कस किया कि ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने कैसे लिखा, भारतीय इतिहासकारों ने कैसे लिखा। उसके बाद इस चैप्टर में हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि इतिहास निर्माण और उसके स्रोत क्या हैं, कि इतिहास लिखा जाता है, historiography जब की जाती है, history का जब कंस्ट्रक्शन किया जाता है तो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट Sources हैं जिनका हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि आर्कियोलॉजी, जैसे कि Literary Sources, जैसे कि Coins, जैसे कि Inscriptions, जैसे कि foreign accounts, इन तमाम चीज़ों के बारे में हम स्टडी कर रहे हैं। तो अभी तक हमने भाग वन में आर्कियोलॉजी, Coins और Inscriptions को पढ़ लिया है। तो इसका पार्ट वन पहले आप ज़रूर देखें, उसके बाद पार्ट टू को स्टार्ट करें। तो पार्ट वन में ये डिस्कस कर लिया है कि आर्कियोलॉजी यानी कि आप जानते हैं पुरातत्व, पुरातत्व में क्या करते हैं, खुदाई करते हैं और प्राचीन सभ्यताओं को, प्राचीन जो कल्चर्स हुए हैं भारत में उनकी स्टडी करते हैं, जो Material Remains मिलते हैं उनकी एज फाइंड करते हैं, उनकी सोशल लाइफ कैसी रही होगी, उनके टूल्स के बारे में अध्ययन करते हैं, ये सब चीज़ें हम डिस्कस करते हैं। तो आर्कियोलॉजी सबसे महत्वपूर्ण है अगर हम बात करें ancient history की। प्री हिस्टोरिक पीरियड में तो हमें आर्कियोलॉजी के अलावा कोई बाकी चीज़ें मिलती नहीं है, क्योंकि उस समय तो लेखन की परंपरा ही नहीं थी, लोग लिखना ही नहीं जानते थे, आर्कियोलॉजी इसलिए सबसे महत्वपूर्ण हो जाती है। उसके बाद Coins की बात आती है कि सिक्के जो मिले हैं, हमारे प्राचीन भारत को अगर हम अलग अलग जगहों पे स्टडी करते हैं तो हमें अलग अलग राजाओं के सिक्के मिलते हैं। राजाओं के अलावा कुछ ऐसे सिक्के भी मिलते हैं जो कि अलग अलग मर्चेंट्स वगैरह ने निकाले। तो उसके हिसाब से हम उस समय का एक आकलन करते हैं कि यहाँ की पॉलिटिकल स्थिति कैसे थी, कि राजा का प्रभाव कहाँ तक था, जहाँ जहाँ तक उसके सिक्के मिले। उसके बाद हम ये भी स्टडी करते हैं कि उस समय के सिक्के जो थे वो कितने प्योर थे, कौन सी धातु के बनते थे, यानी कि अगर सोने के सिक्के बन रहे हैं तो आर्थिक स्थिति बढ़िया थी। सिल्वर के कॉइन मिलते हैं, कहीं ब्रॉन्ज के मिलते हैं, कहीं लेड वगैरह के कॉइन भी मिलते हैं। तो इस तरीके के Coins हमें एंशिएंट इंडिया से मिलते हैं और उनकी स्टडी से हमें क्या पता चलता है, ये हमने भाग वन में पढ़ा। उसके बाद Inscriptions यानी शिलालेख यानी पत्थरों के ऊपर जो लिखावट होती थी, जो कि प्राचीन काल के समय से काफ़ी पॉपुलर थी और अलग अलग राजाओं के द्वारा अलग अलग जो कुछ मर्चेंट्स के द्वारा भी कुछ Inscriptions लिखवाए गए और भारत में आज तक तकरीबन पचास हज़ार से ज़्यादा Inscriptions जो हैं वो मिल चुके हैं। बहुतों की स्टडी हो चुकी है, बहुतों की स्टडी नहीं हुई। सबसे प्राचीनतम जो शिलालेख हैं भारत में जिनकी स्टडी हुई वो अशोक के Inscriptions हैं। उन्होंने पिलर एडिक्ट्स भी लिखवाए और चट्टानों के ऊपर भी लिखवाए। उसी तरह से दक्षिण भारत में बहुत ज़्यादा शिलालेख मिले मंदिरों की दीवारों पे और अलग अलग जगहों पे। उनकी स्टडी से हमें उस समय के बारे में पता चलता है, उसकी पॉलिटिकल स्थिति, उसके रिलीजियस स्थिति कैसी थी और अलग अलग तरीके के Inscriptions अलग अलग तरीके की जानकारी देते हैं। ये हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। ये ओवरव्यू हो गया है आपका पार्ट वन का। अब हम डिस्कस करेंगे Literary Sources से लेके हिस्ट्री कंस्ट्रक्शन तक Part-2 में, और ये काफ़ी, ये भी चैप्टर जो है थोड़ा लंबा होने वाला है भाग। इसमें Literary Sources वाला जो पोर्शन है वो सबसे लंबा है, क्योंकि इसमें प्राचीन काल से हमारे पास बहुत सारे रिटर्न रिकॉर्ड्स हैं और उनकी स्टडी से हम किस नतीजे पे पहुँच पाते हैं, प्राचीन भारतीयों को कितना समझ पाते हैं, कौन सी चीज़ को हमें ऐतिहासिक पर्सपेक्टिव से इस्तेमाल करना है, कौन सी चीज़ को हमें अवॉइड करना है, वो सारी चीज़ों का हमें Historic Sense का इस्तेमाल करते हुए और Literary Sources में उसको लागू करना है। उसके बाद foreign accounts की भी बात की जाती है, क्योंकि जब इतिहास या कोई भी चीज़, कोई भी रिटर्न रिकॉर्ड लिखा जाता है किसी भी राज्य में, तो वो जो है वो थोड़ा सा इयोलॉजिकल फॉर्म में भी हो सकता है, थोड़ा सा बायस्ड भी हो सकता है, क्योंकि मान लीजिए किसी राजा के दरबार में किसी राइटर ने, किसी कवि ने कोई रचना लिखी तो वो राजा के खिलाफ नहीं हो सकती ऑब्वियसली। प्राचीन काल से ही ये बात तो थी तय कि कोई भी चीज़ लिखी जाती है तो वो राजा के प्रभाव से तो उस, उसको अलग नहीं किया जा सकता, इसलिए foreign accounts का भी बहुत महत्व है। और उससे हमें एक और एस्पेक्ट भी पता चलता है फॉरेन अकाउंट से कि भाई एक तो हमें सच्चाई पता चलती है एक अलग पर्सपेक्टिव से, हो सकता है अपोजिट पर्सपेक्टिव से भी पता चले। एक ये भी पता चल जाता है कि उस फॉरेन अकाउंट में हमें ये पता चलता है कि भारतीयों के रिलेशन फॉरेनर्स के साथ कैसे थे, उनके ट्रेड रिलेशंस कैसे थे, उनके राजनीतिक रिलेशंस, पॉलिटिकल रिलेशंस कैसे थे। उसके बाद हम Village study को करेंगे। Village study में हमें ये पता चलता है कि देखिए कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जहाँ पे आर्कियोलॉजिकली अभी खुदाई हुई नहीं है, या वहाँ पे उस क्षेत्र के बारे में कुछ हमें रिटर्न रिकॉर्ड नहीं मिलते, और रिटर्न रिकॉर्ड मिलते हैं तो इतने डिटेल में नहीं मिलते, कुछ ना कुछ तो रह ही जाता है। तो जब हम गाँवों की स्टडी करते हैं तो हमें पता चलता है कि वहाँ पे प्राचीन काल से कौन-कौन सी परंपराएं चल रही हैं, कौन से रिचुअल्स, ट्रेडिशंस और वहाँ के सोशल स्ट्रक्चर से हमें पता चलती हैं कि क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे चल रही हैं। तो ये हमें Village study से पता चलता है। फिर Natural Sciences का भी इस्तेमाल करते हैं, जियोलॉजी, बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इनके माध्यम से हम बहुत सी चीज़ों की स्टडी करते हैं। जैसे आर्कियोलॉजी में भी इन चीज़ों का इस्तेमाल होता है, जियोलॉजी का इस्तेमाल होता है, विज्ञान का, केमिस्ट्री का इस्तेमाल होता है। कार्बन 14 डेटिंग के बारे में मैंने बताया था आपको, तो वो जो है Natural Science का इस्तेमाल भी यहाँ पे होता है। फिर Historical Sense का इस्तेमाल करते हैं कि कैसे कौन-कौन सी चीज़ों को कैसे कैसे हमें असेंबल करना है, किन दो चीज़ों के बीच में इंटरलिंक बिठाना है, कि Archeological एविडेंस से हमें Literary Sources को मैच करना है, कैसे करना है उसकी हम बात करेंगे। उसके बाद Constructive History, फाइनली हम जब इन सभी चीज़ों की स्टडी कर लें तो कर लेते हैं तो उसके बाद हम इतिहास को कंस्ट्रक्ट करते हैं, उसको लिखते हैं, और तब हम अल्टीमेटली उस इतिहास पे पहुंच जाते हैं जो हम अभी पढ़ रहे हैं। ओके, और over the period of time ये परंपरा, historiography जो है, इतिहास लेखन की जो परंपरा है वो चलती जाएगी। तो लोग जो हैं अलग-अलग एस्पेक्ट्स के माध्यम से, अलग-अलग इंटरप्रिटेशंस के हिसाब से अलग-अलग तरीके से इतिहास को लिखेंगे और लिखते आए भी हैं। तो ये चीज़ होती है। तो Literary सोर्स या रिटर्न रिकॉर्ड्स जो हैं वो दो तरीके के होते हैं वैसे देखा जाए तो। एक तो जो Inscriptions पे लिखे जाए गए, बेसिकली Inscriptions भी तो रिटर्न में ही हैं कि पत्थरों के ऊपर लिखा गया है बेसिकली उनको, और Literary Sources में Inscriptions को अलग कर दिया जाता है कि Inscriptions वो हैं जो पत्थरों के ऊपर, दीवारों के ऊपर, ताम्र अभिलेखों के ऊपर लिखे गए, यानी कॉपर प्लेट्स वगैरह के ऊपर लिखे गए। और रिटर्न रिकॉर्ड्स वो होते हैं जो कि शुरुआत होती है जिनकी मैन्यूस्क्रिप्ट से। मैन्यूस्क्रिप्ट यानी पांडुलिपियां। पांडुलिपियां क्या होती हैं कि किसी पत्ते के ऊपर लिख दिया, किसी पत्ते के ऊपर, किसका पत्ता, ऐसा पत्ता जैसे पाम ट्री हो गया, पाम लीव्स हो गए, ब्रिक्स के बाग हो गए, उसके अलावा शीप लेदर जो है उसके ऊपर लिख दिया, वुडन टैबलेट के ऊपर लिख दिया। तो प्राचीन काल में जब पेपर नहीं था, जब पेपर का आविष्कार नहीं हुआ था, प्रिंटिंग प्रेस नहीं थी, तो उस समय के जो भारतीय थे, प्राचीन भारतीय थे, वो किस पे लिखते थे? इन पांडुलिपियों के उन पर, इन छोटे छोटे लीव्स के ऊपर, पेड़ों के पत्तों के ऊपर लिखते थे। तो इन्हें मैन्युस्क्रिप्ट कहा जाता है। अब आपको ये भी पता होगा कि वो समय काल जिसमें लोगों को लिखना नहीं आता था उसमें प्री हिस्टोरिक पीरियड कहा जाता है, प्रो ऐतिहासिक पीरियड। उसका मतलब ये है कि जब लोगों को लिखना ही नहीं आता था। फिर दूसरा वो पीरियड आता है जिसमें लोगों को लिखना तो आता था लेकिन उस उनका लिखा हुआ हम पढ़ नहीं पाते हैं, हमें समझ में नहीं आता है, उस भाषा को हमने डिसाइफर नहीं किया है, उसे डिकोड नहीं किया है, वो होता है प्रोटो हिस्ट्रिक पीरियड। तो भारत में प्रोटो हिस्ट्रिक पीरियड जो है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन के समय पे शुरू हो गया था। भारत में तकरीबन 2500 बीसी के आसपास के समय से लोग लिखना जानते थे, लेकिन हम उसे पढ़ना नहीं जानते।
भारतीयों का लिखा हुआ जो हम पढ़ते हैं और जो हमें मिलता है वो मिलता है फोर्थ सेंचुरी एडी से। फोर्थ सेंचुरी एडी का मतलब क्या है? अभी का काल कौन सा चल रहा है? 2023 और चौथी शताब्दी कहाँ से कहाँ तक थी? 301 से लेके 400 एडी तक, यानी कि पोस्ट क्रिश्चियन एरा में, कि यहाँ पे जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ, उसके बाद आपको पता है 100, 200, 300, तो इस 300 के बाद जो समय काल आता है वहाँ से हमें पता चलता है कि भारतीयों ने मैन्युस्क्रिप्ट्स लिखना शुरू कर दिया था। उससे पहले लोगों के पास सब चीजें जो क्या थी माइंड में, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्मृतियाँ और श्रुतियों के माध्यम से ट्रांसफर होती थी। उससे पहले के जो रिकॉर्ड्स मिलते हैं वो हमें Inscriptions में मिलते हैं, लिखित में। इससे पहले यानी फोर्थ सेंचुरी से पहले जो रिटर्न में रिकॉर्ड मिलते हैं वो मिलते हैं Inscriptions में, यानी पत्थरों पे लिखते थे लोग। यानी कि अगर हम बात करें इस सिंधु घाटी सभ्यता को अगर छोड़ दिया जाए जिसको हम पढ़ नहीं पाए, तो थर्ड सेंचुरी बीसी में भारत में एक महान सम्राट हुआ जिसका नाम क्या है? सम्राट अशोक। और सम्राट अशोक के समय पे उन्होंने बहुत सारे Inscriptions लिखवाए थे, शिलालेख लिखवाए थे, पिलर इडिक्ट्स, रॉक इडिक्ट्स ऐसे लिखवाए थे और उनको सबसे पहले पढ़ा गया। तो वो भारत के सबसे प्राचीनतम अभिलेख हैं जिनको, शिलालेख हैं जिनको पढ़ा जा चुका है। तो थर्ड सेंचुरी बीसी में Inscriptions सबसे प्राचीनतम मिले और फोर्थ सेंचुरी एडी में हमें सबसे प्राचीनतम मैन्युस्क्रिप्ट्स मिलती हैं। थर्ड सेंचुरी बीसी में जो Inscriptions लिखे गए ये भी प्राकृत भाषा की ही एक सब लैंग्वेज पाली भाषा में लिखे गए और अलग-अलग लिपियों में लिखे गए। ज़्यादातर ब्राह्मी लिपि में लिखे गए, फिर खरोष्ठी, ग्रीक और अब्राहिम लिपि में भी लिखे गए। तो इन लिपियों में वो लिखे गए और उनको पढ़ा जा चुका है। 19वीं शताब्दी में, 18वीं शताब्दी में उनको पढ़ा गया। और यही जो मैन्युस्क्रिप्ट हैं जो आपको फोर्थ सेंचुरी एडी में मिली, ये भी सबसे पहले आपको प्राकृत भाषा में नजर आती हैं। तो भारत की सबसे प्राचीनतम भाषा कौन सी है? वैसे क्या कहा जाता है? संस्कृत और तमिल। संस्कृत और तमिल थी लेकिन बोली में थी, लिखित में तो हमें उसका पता नहीं चलता है। और लिखित में सबसे प्राचीनतम भाषा कौन सी मिलती है? प्राकृत, और उसी की सब लैंग्वेज पाली, ये ध्यान रखिएगा। तो भारत में सबसे प्राचीनतम समय में जब लोग लिखना जानते थे वो तो था ढाई हजार बीसी का समय। जब हम उसको पढ़ना शुरू करते हैं Inscriptions के माध्यम से तो वो थर्ड सेंचुरी बीसी का समय है, अशोक का समय। और मैन्युस्क्रिप्ट्स की यानी पांडुलिपियों की बात करें तो फोर्थ सेंचुरी एडी का टाइम है जहाँ से हमें लिखित में कुछ मिलता है। और सबसे प्राचीनतम भाषा जिसे हिस्टोरिकली हम पढ़ पाए वो कौन सी है? प्राकृत। ध्यान रखिएगा इस बात को। अब बात आप जानते हैं कि प्राचीन काल में प्रिंटिंग तो थी नहीं, प्रिंटिंग नहीं होती थी तो मैन्युस्क्रिप्ट्स लिखी जाती थी और मैन्युस्क्रिप्ट्स काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। अब मैन्युस्क्रिप्ट्स की एक खामी है, खामी ये है कि मैन्युस्क्रिप्ट्स जैसे पत्तों पे लिखी गई, वुडन टैबलेट्स पे लिखी गई, जो कि समय के साथ साथ क्या होते हैं, डिग्रेड हो जाते हैं, डीके हो जाते हैं, गल जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। तो बहुत से मैन्युस्क्रिप्ट्स हमें मिली नहीं, जितनी प्रजर्व रह पाई ज़्यादातर उन क्षेत्रों में रह पाई प्रजर्व जहाँ पे ह्यूमिडिटी कम है, जहाँ पे नमी कम है, क्लाइमेट में, तो वहाँ की मैन्युस्क्रिप्ट्स हमें मिल पाई। ओल्ड संस्कृत मैन्युस्क्रिप्ट जो हैं वो भी भारत में मिली हैं, ज़्यादातर साउथ इंडिया, कश्मीर, नेपाल में कुछ यहाँ पे मैन्युस्क्रिप्ट्स मिली हैं, जबकि संस्कृत भाषा जो है वो कहाँ पे पॉपुलर थी? सेंट्रल इंडिया में थी। सेंट्रल इंडिया में कहाँ पे? गैंगेटिक प्लेन्स के आसपास के क्षेत्र में ज़्यादा थी। और यहाँ की मैन्युस्क्रिप्ट्स हो सकता है हम लॉस्ट कर चुके हैं बहुत सारी जो यहाँ पे रही हूँ। अब बात आपको ये भी पता होनी चाहिए कि जो प्राचीन काल में Literary Sources हमें मिलते हैं, रिटन रिकॉर्ड्स मिलते हैं, वो ज़्यादातर रिलीजियस थीम के ऊपर बेस्ड हैं। लोगों को उस समय इस चीज़ की परवाह नहीं थी कि हमारे आने वाले वंशज जो हैं हमारी पॉलिटिकल history को कैसे देखेंगे, नहीं, उनको इस चीज़ की परवाह थी कि उनको उनका रिलीजन कैसा हो, उनका सोशल स्ट्रक्चर जो है कैसा है, उनकी सोसाइटी, उनके ट्रेडिशन रिचुअल्स को समझा जाए और आगे आने वाली पीढ़ी उनको फॉलो करें। और वो बेसिकली एक क्या कह सकते हैं, लोगों को गाइडेंस के लिए ये किताबें लिखी गई। ये सबसे पहले जो लिटरेचर के तौर पे भारत में मिलती हैं वो क्या मिलते हैं? वेद मिलते हैं, जो कि हिंदुइज्म, क्लासिकल हिंदुइज्म, जो पुराना हिंदुइज्म था, हिंदुइज्म नाम तो आप जानते हैं बाद में पड़ा, पहले वैदिक रिलीजन, ब्राह्मणिक रिलीजन या सनातन रिलीजन उसे बोला जाता था। तो उसके जो सबसे पुराने टेक्स्ट हैं वो क्या मिलते हैं? वेद मिलते हैं, जो कि संख्या में कितने हैं? चार हैं। उसके बाद रामायण, महाभारत, पुराण, उपनिषद, ये तमाम तरीके के लिटरेचर मिलते हैं जिन्हें हम वैदिक रिलीजियस रिलीजन लिटरेचर कहते हैं, vedic literature कहते हैं, जिसकी हम स्टडी यहाँ पे भी करेंगे। और vedic literature को मैं सेपरेटली भी आपको पढ़ाऊंगा और ज़्यादा डिटेल में भी कभी जल्दी पढ़ाऊंगा। ओके, अब ये जो सारी चीज़ें हैं, ये जो रिलीजियस थीम के ऊपर आधारित हमें Literary Sources मिलते हैं, रिटर्न रिकॉर्ड्स मिलते हैं, इससे हमें भले ही पॉलिटिकल history उतनी ढंग से नहीं पता चलती हो और समय काल के बारे में हमें इतना पता नहीं चलता, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का नहीं पता चलता, लेकिन इससे हमें उस समय के समाज की सोशल और कल्चरल कंडीशन, रिलीजियस कंडीशन का पता चलता है कि वर्ण व्यवस्था का पता चल जाता है, उस समय किस तरीके के कर्म कांड होते थे, किस तरीके के देवताओं की पूजा होती थी, किस तरीके से समाज यूनाइट था और किस तरह से डिवाइड था, इसकी बात हमें पता चल जाती है। तो अगर हिंदू स्क्रिप्चर की बात करें तो वो कुछ आपको इस तरह से नजर आएगा। श्रुतियां जिनको सुना जाता था, एक पीढ़ी से अगली पीढ़ी में जो ट्रांसफर होती थी। स्मृतियां भी वो हैं जो क्या है, रिमेंबर की जाती थी, याद रखी जाती थी, दैट विच इज रिमेंबर्ड। तो श्रुतियों में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? चार वेद, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। और ऋग्वेदिक जो एरा था, सबसे पहले ऋग्वेद लिखा गया। सबसे प्राचीनतम जो टेक्स्ट है भारत का, हिंदू रिलीजन का, सनातन रिलीजन का, वो क्या है? ऋग्वेद है। ऋग्वेद लिखा गया और ऋग्वेद का जो पीरियड है वो 1500 बीसी से 1100 बीसी या कहीं 1000 बीसी आपको मिल जाएगा। 1500 बीसी से 1000 बीसी के बीच में इसका डेवलपमेंट हुआ श्रुति के तौर पे, यानी कि एक पीढ़ी से अगली पीढ़ी में क्या बोला जा, बोल बोल के ट्रांसफ़र किया जाता था। उसके बाद सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद जो हैं वो लेटर वैदिक पीरियड में लिखे गए। लेटर वैदिक पीरियड कहाँ से शुरू होता है? 1000 से लेके 600 बीसी और कहीं 500 बीसी आपको मिल जाएगा। तो 1500 बीसी से 600 बीसी के बीच का जो पीरियड है उसे भारतीय इतिहास में वैदिक पीरियड ही कहा जाता है, ठीक है। और इसमें वेद लिखे गए और वेदों को श्रुतियों के तौर पर लिखा गया, कंपाइलेशन इनका बाद में हुआ है। उसके बाद अगर बात करें स्मृतियों की तो यहाँ पे धर्मशास्त्र, धर्मशास्त्र बेसिकली क्या है, बेसिकली करना क्या है, जैसे कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन है वो एक तरीके का धर्मशास्त्र है। फॉर एग्जाम्पल आप उसको उस तरह से समझिए, मतलब नीति, लॉ ऑर्डर, कानून क्या है कि किसका क्या धर्म है। धर्म मतलब ड्यूटी, यहाँ पे धर्म मतलब रिलीजन को नहीं मानना है, ड्यूटी है। धर्म के बहुत सारे मीनिंग होते हैं, तो उसमें जो एक इंपॉर्टेंट है हिंदुइज्म में वो क्या है, ड्यूटी। तो इसमें कई सारे धर्मशास्त्र हैं भारतीय इतिहास में। इसमें मनुस्मृति काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी कंट्रोवर्शियल भी है। तो मनुस्मृति जिसको ब्रिटिशर्स ने ट्रांसलेट किया था और हिंदुओं के लॉज के हिसाब से सबसे पहले इसी को ट्रांसलेट करके इसी को मान लिया था। लेकिन उस तरीके की और बहुत सारी स्मृतियां हैं, जैसे कि याज्ञवल्क्य स्मृति हुई, पाराशर स्मृति हुई, नारद स्मृति हुई और बहुत सारी स्मृतियां हैं, ठीक है। उसके बाद पुराण आते हैं और पुराण भी बहुत महत्वपूर्ण है। पुराणिक लिटरेचर को अभी हम पढ़ेंगे, 18 बड़े पुराण, फिर 18 माइनर पुराण और उसके बाद और भी बहुत सारे सब माइनर पुराण भी हैं। तो श्रीमद् भागवत पुराण, शिव महापुराण, विष्णु पुराण, मत्स्य पुराण, ब्रह्म पुराण, इस तरीके के बहुत सारे पुराण हैं। फिर इतिहास के तौर पे हिंदू धर्म के इतिहास के हिसाब से रामायण और महाभारत को इतिहास माना जाता है। अब हिस्टोरिकली अगर हम history को पढ़ते हैं तो उसमें अभी भी रामायण महाभारत को इतिहास नहीं माना जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें कई सारे मिथिकल एलिमेंट्स हैं, कई सारे बड़ी मैजिकल चीज़ें हैं उसमें कि इस तरह से मैजिकल ये चीज़ें हो गई, समुद्र में पत्थर तैर गया या फिर ब्रह्मास्त्र आपस में टकरा रहे हैं, दुनिया ख़त्म हो रही है, तो इस तरीके की चीज़ें हैं। और कुछ Archeological एविडेंसेस की भी कमी होने की वजह से अभी तक रामायण महाभारत को पूरी तरह से इतिहास नहीं माना गया है। मैंने रामायण महाभारत के बारे में सेपरेट वीडियो बनाया था, मैंने बताया था कि ये दोनों एपिक जो हैं, एपिक बेसिकली ये डेवलप कैसे हुए, इनके बारे में क्या-क्या अभी तक हमें Sources मिलते हैं, कितना इनको सही मान सकते हैं, क्या इनको कितना गलत मान सकते हैं, कितना ऐतिहासिक तौर पे देखा जा सकता है, कितना मिथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जा सकता है, और दोनों के जो रीजन्स हैं वो भी मैंने वहाँ पे डिसाइड डिस्कस किए थे आपसे। फिर दर्शन की बात आती है, दर्शन यानी कि फिलोसॉफी। फिलोसॉफी में आपको यहाँ पे अलग-अलग स्कूल ऑफ थॉट मिलते हैं, मीमांसा, वेदांता, साम्य, योगा, न्याय, वैश्य का। तो ये सारी जो फिलोसॉफीज हैं ये तो मैं आपको सेपरेटली पढ़ाऊंगा, RS Sharma में भी आएंगे लास्ट में, लेकिन अभी हम इसको सेपरेटली पढ़ेंगे क्योंकि ये लंबे होने वाले हैं लेक्चर्स, ठीक है। तो फिलोसॉफी का हम डिस्कस भी करेंगे। फिर उपवेद आते हैं, इसमें आयुर्वेद हो गए, धनुर्वेद हो गए, गंधर्ववेद हो गए, अर्थशास्त्र वगैरह भी इसमें काउंट किए जाते हैं। अर्थशास्त्र जो कि एक अलग किताब है, कौटिल्य की लिखी हुई किताब है, इसको हिंदुइज्म में भी एक इंपॉर्टेंट बुक माना जाता है उपवेद के तौर पे। वैसे ये पॉलिटिकल और सोशल इकोनॉमिक कंडीशन बताती थी मौर्य पीरियड की। तो ये एक इंपॉर्टेंट बुक है। हालांकि धर्म के बारे में भी बताती थी कि ड्यूटी क्या है, जैसे कि राजा की ड्यूटी क्या है, ब्राह्मण की ड्यूटी क्या है, अलग-अलग जो वर्ण है उनकी ड्यूटी क्या है, वो यहाँ पे आपको पता चलता है। फिर वेदांग पता चलता है और वेदांग से हमें वेदों को पढ़ने में मदद मिलती है। वेदों के अंग हैं ये बेसिकली, जिसमें व्याकरण को पढ़ते हैं, ज्योतिष को पढ़ते हैं, छंद को पढ़ते हैं, शिक्षा को पढ़ते हैं, कल्प को पढ़ते हैं, जिससे हम वेदों के बारे में जानकारी कलेक्ट कर सकते हैं। वेदों को पढ़ना आसान नहीं है। वेदों को पढ़ने से पहले वेदों के अंगों को पढ़ना पड़ेगा ताकि हम वेदों को अंडरस्टैंड कर पाएं। फिर आगमास हैं जिसमें वैश्वास, शिवास, शक्त, ये जो है आगमास भी हैं, इनकी भी स्टडी करते हैं। तो इस तरह से हिंदू स्क्रिप्चर को जब हम over the period of time आपको जब ये लेक्चर भी रिकॉर्ड करके पूरा बताऊंगा तब आपको और अच्छे से जानकारी मिलेगी। अभी भी हम पढ़ेंगे वैदिक Literary Sources से हमें क्या जानकारी मिलती है। तो वेद जो है संख्या में कितने हैं? चार, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। और इनको जब हम स्टडी करते हैं तो इनसे हमें कोई पॉलिटिकल history ज़्यादा पता नहीं चलती है। इससे हमें भारत का उस समय का कल्चर, उस समय का जो सिविलाइजेशन था, उस समय की जो वैदिक रिलीजन की प्रैक्टिसेस थी, उसके बारे में हमें पता चलता है। और जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि ऋग्वेद जो है वो लिखा गया था 1500 से 1100 बीसी, कहीं 1000 बीसी भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, प्राचीन काल के समय का के ऑर्डर के ऊपर कहीं भी, भी आपको ज़्यादा डीप में नहीं जाना है। कई बार आपके ये हो जाएगा कि ये आज 1500 बीसी है, हो सकता है आने वाले 100 साल के बाद इसको 1800 बीसी कर दिया जाए, कुछ और स्टडी हो जाए। तो 1500 से लेके 1000 बीसी या 1100 बीसी के बीच का जो पीरियड था उसे ऋग्वैदिक पीरियड या अर्ली वैदिक पीरियड कहा जाता है। उस समय जो आर्यन सिविलाइजेशन के लोग थे वो यहाँ पे रह रहे थे मेनली, और ये लोग जो हैं ये वैदिक रिलीजन को मानते थे। इन्हीं के नाम पे इनके पीरियड को वैदिक पीरियड कहा गया। सबसे पहले ऋग्वेद लिखा गया था तो इस पीरियड को ऋग्वैदिक पीरियड कहा गया। उसके बाद ये लोग एक्सपेंड भी कर, कर गए और फैल गए गंगेटिक प्लेन्स के आसपास के क्षेत्र में, और यहाँ पे जो समय काल था इसे लेटर वैदिक पीरियड कहा जाता है। और लेटर वैदिक पीरियड में तीन वेद और लिखे गए, और वो कौन से थे? सामवेद, यजुर्वेद और कौन सा आपका अथर्ववेद। ऋग्वेद हमें ये जानकारी देता है कि ये सबसे अर्लीस्ट वेद है। एक तो ये बात आपको पता होनी चाहिए, इसमें बहुत सारी संहिता हैं, बहुत सारे इस ऋग्वैदिक संहिता बोला जाता है, बहुत सारे इसमें श्लोक वगैरह हैं और काफ़ी सारी जानकारी देता है उस समय की। इसमें सामवेद में सिंगिंग के बारे में बहुत कुछ मिलता है हमें। डिटेल में मैं आपको ऋग्वेद वगैरह के बारे में vedic literature के समय ही बताऊंगा। यजुर्वेद में ये बुक ऑफ प्रेयर्स है और अथर्ववेद जो है ये book of magic and charms है। तो ये अलग-अलग जानकारियां आपको देते हैं अलग-अलग वेद। उसके बाद ये है ऋग्वेद जो है ये मेनली यहाँ पे प्रेयर्स वगैरह हैं, कौन-कौन से देवताओं की इस तरह से प्रार्थनाएं की जाती हैं उसके बारे में यहाँ पे पता चलता है आपको। रिचुअल्स, मैजिक्स, माइथोलॉजिकल स्टोरीज भी इनके अंदर हमें मिलती हैं। उसके बाद इसमें जो लास्ट में भाग ऐड किया गया वेदों में वो है उपनिषद, और उपनिषद जो हैं वो फिलोसॉफिकल एंगल्स को जो है कवर करते हैं और उपनिषद सबसे महत्वपूर्ण है, उससे हमें जो है इन सारे वेदों का निचोड़ समझ में आ जाता है, फिलोसॉफी समझ में आ जाती है। पहले वेद जो थे वो थोड़े से कर्मकांड की तरफ थे, सेक्रीफाइसल रिचुअल्स और उनके ऊपर ज़्यादा फोकस था अर्ली पीरियड में वेदों के। और फिर जब उपनिषद आए तो सेक्रीफाइस का जो कॉन्सेप्ट था वो थोड़ा थोड़ा पीछे हो गया और एनिमल्स की तरफ जो है वो थोड़ा सा जो है लोग जो हैं वो थोड़ा सा सेक्रीफाइस से हटके उसके करीब आ गए, उनकी तरफ लव डेवलप होता है। फिर vedic literature में आपको जो लैंग्वेजेस मिलती हैं वो काफ़ी डिफरेंट हैं। अगर आप किसी से भी कंपेयर करें, आप आज की संस्कृत से करें या क्लासिकल संस्कृत से भी करें तो काफ़ी उसमें डिफरेंस मिलेगा। उनकी वोकेबलरी जो है, उनके मीनिंग काफ़ी वाइड रेंज में है, एक एक शब्द के बहुत सारे मीनिंग होते हैं और उनका जो ग्रामेटिकल यूज है वो भी काफ़ी मुश्किल है। तो और मोड ऑफ प्रोनाउंसिएशन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है कि जो ही प्रोनाउंसिएशन बदल गया तो शब्द का मीनिंग ही बदल गया पूरी तरह से। तो इस तरह से इन मंत्रों का उच्चारण भी और इनको सुनना और इनका उच्चारण करना और उनका मीनिंग निकालना काफ़ी मुश्किल काम है। इसलिए इनको पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको वेदांग पढ़ने पड़ेंगे। छह वेदांग हैं, लिम्स ऑफ वेदास, जिसकी मदद से हम वेदों की स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले है शिक्षा, जिसमें फोनेटिक्स की स्टडी करते हैं, किस तरह से उच्चारण करने हैं। फिर है कल्प, कल्प में रिचुअल्स के बारे, रिचुअल्स को समझते हैं कि भाई रिचुअल्स ये बेसिकली वो गाइड्स हैं, वो हेल्पिंग बुक्स हैं वेदांग, जो कि वेदों को पढ़ने के काम आती हैं। फिर व्याकरण यानी ग्रामर के बिना तो हम समझ नहीं पाएंगे किसी भी बुक को, तो वेदों की व्याकरण को समझने के लिए व्याकरण नाम का वेदांग है जिसको हम स्टडी करते हैं। फिर निरुक-, निरुक्ता है, निरुक्ता में हम इटोमोलॉजी को समझते हैं, शब्दों की उत्पत्ति कैसे हुई, एक रूट वर्ड से कौन-कौन से शब्द बनते हैं, उससे हम इटोमोलॉजी या निरुक्ता के माध्यम से समझते हैं। फिर छंद यानी मैट्रिक्स के माध्यम से हम छंद के माध्यम से छंद समझते हैं। फिर ज्योतिष यानी कि एस्ट्रोलॉजी यानी ज्योतिष विज्ञान, उसके माध्यम से हम ज्योतिषी को समझते हैं और अलग-अलग ग्रहों की स्थिति के हिसाब से क्या उसका मीनिंग होता है उसे समझते हैं। उसके बाद आते हैं सूत्र। सूत्र बेसिकली क्या है, Vedang has developed a credible literature around it which called sutra, जो कि उपदेशात्मक होते हैं, बेसिकली वेदा वेदांग के साथ ही होते हैं। और इन उपदेशों के माध्यम से हम ये समझ पाते हैं कि उस समय की किस तरीके की स्थिति थी, एंशिएंट इंडियंस जिस तरह से चीज़ें करते थे और उनके एक्सप्रेशंस कैसे थे, एग्जैक्ट एक्सप्रेशंस को समझने में इससे मदद मिलती है। ग्रामर को समझने के लिए ये आपका एक तो ग्रामर है ही, लेकिन मेन ग्रामर को समझने के लिए जिसकी मदद से हमारे हिस्टोरियंस समझ पाए प्राचीन पांडुलिपियों को, मैन्युस्क्रिप्ट्स को, लिटरेचर को, वो समझ पाए पाणिनि की अष्टाध्यायी से। पाणिनि की अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी का मतलब क्या है, जिसमें अष्ट यानी आठ अध्याय, अध्याय यानी अध्याय हों, तो आठ चैप्टर वाली ये पाणिनि की जो किताब है, इसमें कंप्लीटली डिटेल में बताया गया है कि ग्रामर, क्लासिकल ग्रामर जो है, जो प्राचीन समय पे संस्कृत में इस्तेमाल होती थी, वो किस तरह से होती थी, उससे हम मीनिंग निकाल पाते हैं। तो लेटर वैदिक पीरियड में भी जो लिटरेचर लिखा गया और अर्ली वैदिक पीरियड में लिखा गया, उसकी अगर हम बात करें तो लेटर वैदिक पीरियड में ब्राह्मणाज लिखे गए। ब्राह्मणाज में वैदिक रिचुअल्स को इलेबरेट किया गया कि वैदिक लिटरेचर्स का मीनिंग, महत्व क्या है और उसको किया कैसे जाना चाहिए, कैसे, मतलब जैसे कि आज हम इंडियन सब कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ते हैं तो हम क्या उन अनुसूचियों को पढ़ते हैं, अनुसूचियों में इलेबरेट किया जाता है हर एक चीज़ को, तो उस तरह से यहाँ पे इलेबरेट किया गया। उसके बाद उपनिषद और आरण्यास जो हैं वो फिलोसॉफिकल डेवलपमेंट की बात करते हैं, स्पिरिचुअल और फिलोसॉफिकल प्रॉब्लम्स के डिस्कोर्स के ऊपर ये डिटेल इन्फॉर्मेशन देते हैं। 118 यहाँ पे उपनिषद हैं आपके और उसमें बहुत सारी जानकारियाँ हैं। फिर शुल्ब सूत्र की अगर बात करें तो यहाँ पे सेक्रीफाइसल जो मेजरमेंट्स हैं उसकी बात होती है कि कितना सेक्रीफाइस किसको करना है, राजा को अलग करना है, गृह गृहस्थी में रहने वाले को अलग करना है। तो सेक्रीफिशियल जो एल्टर्स हैं उसके बारे में शुल्ब सूत्र बात करता है। और यहाँ से जियोमेट्री और मैथ्स की भी शुरुआत हो जाती है। जियोमेट्री और मैथ्स के बारे में भी यहाँ पे बातचीत है। तो वो अर्लीस्ट पीरियड था भारत में जिसमें जियोमेट्री और मैथ्स की बात हो रही थी शुल्ब सूत्र में। फिर श्रौत सूत्र जो है उसमें कोरोनेशन सेरेमनी की बात हो रखी है कि राजा का राज्याभिषेक कैसे होगा। फिर गृह सूत्र में डोमेस्टिक रिचुअल्स की बात होती है कि गृहस्थ में रहने वाला आदमी जो भी है परिवार, वो बच्चे के जन्म पे किस तरीके के रिचुअल्स करेगा, नाम किस तरह से रखेगा, शादी कैसे करेगा, फ्यूनरल कैसे करेगा। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में हमें अर्ली और लेटर वैदिक पीरियड में बहुत तरीके का लिटरेचर मिलता है जिससे हम इनके आधार पे उस समाज का आकलन कर पाते हैं जो उस समय रह रहा था। 18 बड़े पुराण और 18 सब्सिडरी पुराण जो हैं, इन बुक्स से हमें बहुत कुछ जानकारी मिलती है प्राचीन भारतीय इतिहास की, प्राचीन भारतीयों की, जिसमें हमें बहुत सी इन्फॉर्मेशन मिलती है। उसकी भी हम अभी बात करें तो अगर बात करें सर्ग जो होते हैं, जिसमें सर्गा में ये बताया गया है कि यूनिवर्स का इवोल्यूशन कैसे हुआ, उसमें काफ़ी सारी मिथिकल एंगल्स भी हैं। तो उन लोगों की साइकोलॉजी को, उनकी विचारों को, उनके फिलोसॉफिकल एंगल्स को, उनकी मेटाफिजिक्स को, उनकी यूनिवर्स को, उनकी कॉस्मोलॉजी को समझने के लिए हम ये पढ़ते हैं। प्राकृत सर्गा यानी कि इन्वोल्यूशन ऑफ यूनिवर्स, फिर है मानव अवतार यानी कि रिकरिंग ऑफ टाइम, और वंशा यानी कि genealogical list of kings and sage, इसमें हम राजाओं की उस लिस्ट को जानते हैं कि ये राजा पहले आया, उसके बाद ये इस वंश का राजा था, उसके बाद इस वंश का था। तो जैसे मैंने अभी आपको भगवान श्री राम और भगवान श्री कृष्ण की जियोनोलॉजी ऑर्डर बताया था, उनका परिवार, उनके पूर्वज कौन थे, उनके बाद उनके वंशज कौन रहे, तो ये सब हमें श्रीमद् भगवत ट्री के थ्रू पता चलता है। श्रीमद् भगवान भगवत पुराण जो है उसकी फैमिली ट्री से पता चलता है। तो इस तरीके से वंश से हमें पता चलता है। वन चरिता, इसमें हमें life stories of some selected characters के बारे में पता चलता है, जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर थे हिंदुइज्म के, उनके कैरेक्टर्स के बारे में हिस्टोरीज हमें स्टोरीज हमें यहाँ से पता चलती हैं। तो ये इस तरीके के पुराणों में अलग अलग तरीके के सब्जेक्ट्स के ऊपर अलग अलग तरीके की चीज़ें हमें पता चलती हैं। उसके बाद पुराणों के साथ साथ दो इंपॉर्टेंट इपिक्स भी हैं जो भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में पॉपुलर हैं। भारत के दो इपिक रामायण और महाभारत, जिसमें रामायण में चौबीस हज़ार श्लोक हैं और महाभारत में एक लाख श्लोक हैं। एक लाख श्लोकों के साथ ये दुनिया का सबसे बड़ा महाकाव्य बनता है। एक लाख श्लोकों वाला महाकाव्य दुनिया में कोई नहीं है जो अभी तक मिला हो। और इस दोनों महाकाव्यों का डेवलपमेंट कैसे हुआ उसकी भी हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। हालांकि मैंने सेपरेट वीडियो बना के पढ़ाया था आपको कि महाभारत का नाम महाभारत शुरू से नहीं था। वेदव्यास ने जब ओरिजिनली कंपोज किया था तो तकरीबन 8800 श्लोक थे इसमें, और 8800 श्लोक थे तो उसका नाम जय संहिता था, जया था। और इसमें कौरवों और पांडवों के बीच की उस लड़ाई का डिटेल वर्जन था, वर्णन कर रखा था, लेकिन बहुत सारी चीज़ें इसमें बाद में ऐड हुई। सबसे पहले 8800 श्लोक थे, वेदव्यास जी को पूरी तरह से एट्रीब्यूट किया जाता है, लेकिन वेदव्यास जी को अकेले नहीं कहा जाता है कि ये जो महाभारत है ये दसवीं शताब्दी बीसी से फोर्थ सेंचुरी एडी तक लंबे समय तक डेवलप हुआ है। इसमें एक लाख श्लोक जो हैं वो 8800 श्लोकों से कहाँ कैसे पहुंचे, उसका एक लंबा फेज रहा। तो ये जब डेवलपमेंट हो रहा था तो अकेले वेदव्यास तो इतने लंबे समय तक जीवित नहीं रह सकते। ऑब्वियसली टेंथ सेंचुरी बीसी से फोर्थ सेंचुरी बीसी, चौदह सौ सालों का समय आ गया लगभग। इतने सालों तक एक व्यक्ति नहीं रहेगा, तो बहुत सारे ऋषियों की जो है इसमें भागीदारी रही होगी, ऐसा माना जाता है। तो सबसे पहले 8800 श्लोक थे, उसके बाद इसमें जब नेक्स्ट इसका पॉपुलर वर्जन आता है वो है चौबीस हज़ार श्लोकों का, जिसका नाम पड़ता है भरत, भारता। और भारता किसके नाम पे? भरतवंशियों के नाम पे। भरत राजा जो थे वो कुरुओं के पूर्वज थे, कुरुवंश के पूर्वज थे। और कुरु कौन? ये कौरव और पांडव, उनके पूर्वज थे और उन्होंने पूरे भारत के ऊपर रूल किया था, ऐसा माना जाता है। वो चक्रवर्ती सम्राट थे, उन्हीं के नाम पे भारत का नाम भी भारतवर्ष पड़ा और इस महाकाव्य का नाम भी सबसे पहले भारत पड़ गया था। उसके बाद नेक्स्ट जब ये इसका पॉपुलर वर्जन आता है वो महाभारत हो जाता है, या शास्त्र शास्त्री संहिता इसका नाम पड़ जाता है। इसमें एक लाख श्लोक होते हैं। तो 8800 श्लोक से चौबीस हजार श्लोक और चौबीस हजार श्लोक से एक लाख श्लोक इसके बने, तब ये जाके महाभारत बनता है। अब अगर बात करें इसकी स्टोरी लाइन की, तो आप जानते हैं कि कौरवों और पांडवों के बीच के कॉन्फ्लिक्ट की बात बताई गई है इसमें, लेटर वैदिक पीरियड में और लेटर वैदिक पीरियड के बाद की बात कहीं ना कहीं बताई गई है इसमें, उस समय की बात है। और अगर हिस्टोरिक पर्सपेक्टिव से देखें, जो इतिहासकार ये कहते हैं कि चलो महाभारत जैसी घटना हुई भी होगी, ऐतिहासिक घटना रही होगी, कौरवों और पांडवों के बीच में लड़ाई रही होगी, कुरु तो ये नाम का एक महाजनपद भी था, वहां पे ऐसा हो सकता है। लेकिन महाभारत में जिस तरीके से चीज़ों को लिखा गया है कि उसमें भगवान श्री कृष्ण का अवतार स्वरूप, भगवान स्वरूप दिखाया गया और अलग-अलग महारथियों को जिस तरीके से शक्तिशाली और बलवान बताया गया है, और कहीं इस तरीके की चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं जो मैजिकल हैं, तो उस पर जो है इतिहासकार बिलीव नहीं करते, साइंटिफिकली उसको सही नहीं माना जाता, इसलिए उन्हें माइथोलॉजी में काउंट किया जाता है। अब इसका जो पोर्शन है, डिस्क्रिप्टिव पोर्शन जो है पोस्ट लेटर वैदिक पीरियड का कहीं ना कहीं जिक्र करता है वो, और इसका जो डिटेक्टिव पोर्शन है, जो उपदेशात्मक पोर्शन है, वो लगता है कि पोस्ट मौर्यन और गुप्ता पीरियड में टाइम में लिखा गया होगा। तो काफ़ी कुछ इसमें डेवलपमेंट जब हुआ दसवीं शताब्दी ईसा पूर्व से लेके दस फोर्थ सेंचुरी एडी तक लिखा गया, कॉमन एरा तक लिखा गया, तो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हुई। पहले नैरेटिव वे था, नैरेटिव जो है वो शुरुआती समय में था, फिर डिस्क्रिप्टिव जो है वो पोस्ट वैदिक पीरियड में आया होगा, और फिर डिटेक्टिव मटेरियल जो है वो माना जाता है कि पोस्ट मौर्यन और गुप्ता पीरियड की देन है। तो इतने लंबे समय तक महाभारत की रचना हो रही थी, महाभारत को कंपाइल किया जा रहा था। इसी तरह से रामायण, अब रामायण जो है वो हिंदुइज्म के हिसाब से तो महाभारत से पहले की घटना है, ठीक है, लेकिन इसको कंपाइल महाभारत के बाद में किया गया, मतलब रिटर्न में, लिखित में इसको बाद में लिखा गया। शुरुआती समय में इसमें भी तकरीबन 6000 वर्सेस थे, 6000 श्लोक थे, उसके बाद 12000 हुए, फिर 24000 हुए, तो इसका भी एक डेवलपमेंट हुआ। लेकिन ये इपिक जो है ये आपको ऐसा नज़र आता है कि ये ज़्यादा यूनिफाइड है। भाषा के हिसाब से देखें तो महाभारत की भाषा में आपको थोड़ा डिफरेंस नज़र आता है, इसमें आपको यूनिट यूनिफाइड ज़्यादा नज़र आता है। इसका जो डिटेक्टिव पार्ट है वो बाद में लिखा गया है, लेकिन बाकी सब चीज़ें जो हैं वो माना जाता है कि इसकी शुरुआत फिफ्थ सेंचुरी बीसी में लिखनी शुरू हुआ था ये, और ये भी तकरीबन थर्ड फोर्थ सेंचुरी में लिखा गया था, कंप्लीट कर दिया गया था। महाभारत दसवीं शताब्दी ईसा पूर्व में लिखा गया है और ये शुरुआत हुई है उसकी लिखने की फोर्थ सेंचुरी तक, और ये फिफ्थ सेंचुरी बीसी के समय से शुरू हुआ लिखना था। पहले से एक स्मृति के तौर पे था। स्मृति के तौर पे कैसे कि लोग याद रखते थे, अगली पीढ़ियों को बताते थे, इसी तरह से इसका डेवलपमेंट भी हुआ। तो पांच स्टेजेस में इस तरह से महाभारत जो है वो लिखा गया, रामायण जो है वो लिखा गया, और ट्वेल्थ सेंचुरी तक कई स्टेजेस इसकी डेवलप हुई हैं, ऐसा माना जाता है। फिफ्थ सेंचुरी बीसी से ट्वेल्थ सेंचुरी तक इतना डेवलपमेंट हुआ है। तो इस तरह से चीज़ें हुई। उसके बाद ये भी मैंने आपको बता दिया कि एक महाभारत के बाद कंपोज हुआ, वो तो आपको समय से ही पता चल रहा है। अब बात करें post Vedic period literature literary sources की, तो कॉप्स ऑफ रिचुअल लिटरेचर आपको बहुत सारा पोस्ट वैदिक पीरियड में मिलता है, जिसमें आपको ग्रैंड पब्लिक सेक्रीफाइसेस वगैरह की बात होती है कि जो वर्ण व्यवस्था थी भारत में, अर्ली और लेटर वैदिक पीरियड में आपको वर्ण व्यवस्था तो नज़र आती ही है। चार वर्ण थे भारत में, ब्राह्मणा, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, जिनकी स्थिति जो है वो लेटर पीरियड में अलग अलग हिसाब से, पहले ये कर्मागत होती थी, फिर वंशागत हो गई, यानी पहले कर्म के हिसाब से ब्राह्मण बनता था, ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण होगा ऐसी ज़रूरी नहीं थी, लेकिन बाद में लेटर वैदिक पीरियड में ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण ही बनेगा, ये तय हो गया था। इस तरह से चीज़ें हो गई थी। भले ही अर्ली वैदिक पीरियड और लेटर वैदिक पीरियड कंटिन्यूस फेज वाले पीरियड थे कि उनके बीच में कोई गैप नहीं था, लेकिन फिर भी यहाँ पे सामाजिक ढांचे में काफ़ी परिवर्तन आ गया था। तो इनके बीच में ये था कि ब्राह्मण वो थे जो कि थिंकर थे, टीचर थे, जो सजेस्ट करते थे चीज़ों को, एडवाइस देते थे, जिनके हिसाब से समाज चलता था। क्षत्रिय वो थे जो लीडर थे, बेसिकली रूल करते थे। वैश्य वे थे जो कि प्रॉफिट माइंडेड थे, बेसिकली व्यापार करते थे और और बड़े जमींदार वगैरह भी इसमें थे। और उसके बाद शूद्र जो थे वो थे वर्कर्स, बेसिकली जो सबसे लोअर कैटेगरी में शूद्र थे। हालांकि काम तो वो करते थे, उनका इकोनॉमी में बड़ा डेवलपमेंट था, बड़ा सॉरी रोल था, लेकिन फिर भी वो सबसे नीचे थे पिरामिड ऑफ सोसाइटी में in the later Vedic period and Vedic period. Okay, तो इनके लिए जो है अलग अलग तरीके के जो सिस्टम्स बनाए गए कि किसको किस तरीके की सेरेमनीज करनी है, किसको क्या रोल करना है समाज में, क्या काम कौन कर सकता है, किसको कितना अलाउ है, कितना नहीं है, कितने अधिकार हैं, वो सब चीज़ें यहाँ पे बताई गई थी। ग्रैंड पब्लिक सेक्रीफाइसेस के बारे में यहाँ पे वर्णन था कि तीन वर्णों वाले लोग ऊपर वाले तो कर सकते थे, नीचे वाले नहीं कर सकते थे। डोमेस्टिक रिचुअल्स के लिए यहाँ पे गृह सूत्र था, गृह सूत्र में बहुत सारी जानकारियाँ मिलती थी। तो श्रौत सूत्रम और गृह सूत्रम ये दो काफ़ी इंपॉर्टेंट सूत्र हैं जिनसे अलग अलग तरीके की जानकारियाँ मिलती हैं कि लोगों को किस तरह से जीवन जीना चाहिए, कौन कौन से सेक्रीफाइस सेरेमनीज करनी चाहिए। तो ये चीज़ें आपको मैं बता चुका हूँ। और ये दोनों सूत्र जो हैं ये तकरीबन तीन सौ से छह सौ से तीन सौ बीसी में तकरीबन लिखे गए, यानी कि post later Vedic period, later Vedic period खत्म हो गया, महाजनपद पीरियड जब स्टार्ट हुआ था उस समय पे ये लिखे गए थे। सोलह सूत्र भी जो है, सोलह सूत्र की भी मैं पहले वैसे जानकारी आपको दे चुका हूँ, जिसमें सेक्रीफाइस के बारे में बताया जाता था कि सेक्रीफाइस कितना करना है, क्या करना है और किस तरीके से करना है, उसकी बात यहाँ पे पता चलती है। और इसी समय सोलह सूत्र के समय ही ज्योमेट्री और मैथमेटिक्स के बारे में भी हमें स्टडी का पता चलता है कि लोगों को जानकारी थी, बेसिक जानकारी हो लेकिन थी। फिर अगर धर्मशास्त्र और स्मृति की बात करें, जैसे कि मैंने आपको जब मैंने वो डायग्राम बताया था, चार्ट बताया था हिंदुइज्म के स्क्रिप्चर्स का, तब समझाया था कि धर्मशास्त्र या स्मृति वो होती हैं जो कि बेसिकली एक कॉन्स्टिट्यूशन टाइप की होती हैं कि एक राजा का क्या धर्म है, क्या ड्यूटीज़ हैं, उनकी प्रजा का क्या ड्यूटीज़ हैं, किस तरीके से कानून बनेगी, व्यवस्था बनेगी, और उसमें समाज का ढांचा, राज्य का ढांचा, बहुत कुछ बताया गया था। तो बहुत तरीके के धर्मशास्त्र लिखे गए तकरीबन 500 से 200 बीसी के बीच में, इसमें बहुत सारी स्मृतियाँ कोड कोड की गई, जैसे चाहे नारद स्मृति हो, मनु स्मृति हो, पाराशर स्मृति हो, याज्ञवल्क्य स्मृति हो, इस तरीके की साठ पैंसठ स्मृतियाँ उस समय पे कंपोज की गई थी। तो ये धर्मशास्त्र कहलाते थे। ओके, अब इनमें अलग अलग तरीके के वर्णों के लिए अलग अलग ड्यूटीज़ को बताया गया था कि ये फलाना वर्ण वर्ण जो है, एक क्षत्रिय जो है वो ये कर सकता है, उसके ये अधिकार हैं, ये हैं। एक शूद्र जो है उनको अधिकारों से बहुत ज़्यादा वंचित रखा गया, बहुत पीछे छोड़ दिया गया। महिलाओं की स्थिति यहाँ पे काफ़ी आपको डिग्रेडेड नज़र आती है, कई सारी यहाँ पे जो स्मृतियाँ हैं, धर्मसूत्र हैं, वहाँ पे क्या रीज़न रहे, किस तरह से चीज़ें सामाजिक ढांचे बदले, वो वैदिक पीरियड में मैं आपको बताऊंगा ही। यहाँ पे रूल ऑफ मैरिज की भी बात की गई, टाइप्स ऑफ मैरिजेस की भी बात की गई, इसमें पनिशमेंट्स की भी बात की गई कि अगर आदमी कोई गिल्टी है तो उसको किस तरीके की पनिशमेंट्स मिलने चाहिए, चाहे वो चोरी करता है, अडल्ट्री करता है या असोल्ट करता है, मर्डर करता है, तो इनके लिए अलग अलग क्राइम्स के लिए अलग अलग तरीके की पनिशमेंट्स का यहाँ पे बताया गया है, जिक्र किया गया है। अब बात करते हैं लिमिटेशन क्या है इस vedic literature की। अब सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये रिलीजियस है इन नेचर में, इसमें basically historic point of view से इन्होंने लिखा नहीं, इन्होंने किस तरह से लिखा कि रिलीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा, जिसकी वजह से बहुत सी चीज़ें मिथिकल भी आपको नज़र आती हैं कि चाहे फिलोसॉफिकल एंगल ही मानिए, मेटाफिजिकल एंगल ही मानिए, ब्रह्मांड का निर्माण कैसे हुआ, ब्रह्मांड में चार युग कितने बड़े हैं, किस तरह से हैं, और अवतारों की बात हो रखी थी, मैजिकल चीज़ों की बात हो रखी थी, अलग अलग पावरफुल लीजेंड्स की बात हो रखी थी, तो उन चीज़ों को ऐतिहासिक दृष्टिकोण से सही नहीं माना जाता। भले ही उनको हिंदुइज्म और हम लोग जो हैं इतिहास मानते हों, हमारा जो है हमारी लिगेसी मानते हों, लेकिन इतिहासकार उसे इतिहास नहीं मानते। और एक चीज़ ये भी है, यहाँ पे कोई डिफाइंड डेट्स भी नहीं पता चलती बहुत सारे राजाओं की और इवेंट्स की, जिसकी वजह से क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में भी दिक्कत होती है। जब मैं आपको महाभारत पढ़ा रहा था या रामायण पढ़ा रहा था तो मैंने आपको कई सारी बातें बताई थी कि महाभारत हो या रामायण, उनका अगर हम ज्योतिष विज्ञान के हिसाब से समय काल निकालें तो अलग निकल के आता है, Archeological एविडेंसेस के हिसाब से देखें तो अलग रिकॉर्ड निकल के आते हैं, और कुछ दूसरे Sources की मदद लेके इस्तेमाल देखें पुराणों की मदद से या किसी और चीज़ों टेक्स्ट हैं जो पुराणों के वगैरह के, तो उनसे एक अलग समय काल निकल के आता है। तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर हमें नहीं मिलता, और कई जो उस समय के जो मेंशन्ड लोग हैं, फिगर्स हैं, उनके बारे में भी हमें ऐतिहासिक जानकारी नहीं मिलती है। जैसे भगवान श्री राम के बारे में पौराणिक लिटरेचर बताता है कि 2000 बीसी के आसपास, कोई पौराणिक लिटरेचर तो उन्हें 1.9 मिलियन ईयर पहले का भी बता देता है कि भाई पुराणों के हिसाब से तो चार युग थे। चार युग वाली बात मैं अभी कर ही लेता हूँ, चलिए आपसे इतना क्या सोचना, आगे करूँगा वैसे मैं। चार युगों की बात होती है, पुराणों में भी होती है कि चार युग होते हैं और ये चतुर्युगी इनको कहा जाता है। और अभी तक माना जाता है कि सत्ताईस चतुर्युगी बीत चुकी हैं, बीत चुकी हैं और अट्ठाईसवीं चतुर्युगी चल रही है। चतुर्युगी में चार युग होते हैं। सबसे पहले सतयुग यानी कि कृत युग, कृता युग या सतयुग इसको कहा जाता है, जो सत्रह लाख अट्ठाईस हजार साल लंबा है। उसके बाद त्रेता युग जिसमें भगवान श्री राम का जन्म होता है, ये बारह लाख छियानवे हजार साल लंबा चलता है, ठीक है। और जो द्वापर युग है वो आठ लाख चौंसठ हज़ार साल लंबा चलता है। और फिर जो कलयुग है जो कि सबसे छोटा है वो चार लाख बत्तीस हज़ार साल चलता है। कलयुग से दो गुना है द्वापर, और कलयुग से तीन गुना है त्रेता, और कलयुग से चार गुना है सतयुग, ठीक है। और अभी हम कलयुग में चल रहे हैं और ये अट्ठाईसवां कलयुग है। इसके बाद जब कल्कि का अवतार होगा और फिर पुनः स्थापना होगी सतयुग की, ये पुराणों में कहा जाता है। तो इस तरीके की बातों को साइंस जो है वैसे वैज्ञानिक दृष्टिकोण से नहीं माना जाता है। क्यों नहीं माना जाता है? क्योंकि हम जब इवोल्यूशन की बात करते हैं जब ह्यूमन का इवोल्यूशन जिस तरह से हुआ, स्पीसीज़ का इवोल्यूशन जिस तरह से हुआ, अर्थ की history को जब हम साइंटिफिकली पढ़ते हैं, एंथ्रोपोलॉजी को पढ़ते हैं, तो इस तरह से चीज़ें पता नहीं चलती हैं। यहाँ पे बताया गया कि सतयुग जो है वो सबसे बड़ा गोल्डन पीरियड था, यहाँ पे लोगों के पास सब सुख सुविधाएं थी, सब कुछ था, और वो लोग जो है वो मॉरली बड़े करेक्ट थे। सुख सुविधाओं को तो साइड रखिए, मेटेरियल वर्ल्ड की तो हम बिल्कुल बात नहीं करेंगे, लेकिन सब कुछ था। फिर त्रेता युग में थोड़ी सी स्थिति डाउनग्रेड होती है और फिर उसके बाद अवतार होते हैं। सतयुग में भी अवतार हुए, लेकिन त्रेता युग में अवतार होते हैं भगवान श्री राम के। तो भगवान श्री राम के अवतार ये आप मानिए कि आठ लाख चौसठ हज़ार साल तो ये कम करो, उसके बाद यहाँ पे उनका जन्म होता है तो कितना पुराना हो गया। कलयुग के पाँच हज़ार साल निकालो, तकरीबन आठ लाख चौसठ हज़ार साल ये निकालो, तो बहुत पुराना हो गया कि त्रेता युग में अगर भगवान श्री राम का जन्म होता है तो इतिहास उसे कैसे मानेगा। कुछ चीज़ों को पचा नहीं पाएगी चीज़ें, भले ही वो हुई हों, लेकिन किस काल में हुई ये हमें पता नहीं चलता है। अलग अलग लिटरेचर अलग अलग तरीके की बातें यहाँ पे करता है, जिसकी वजह से कन्फ्यूजन क्रिएट होता है, और कन्फ्यूजन क्रिएट होने की वजह से उसे इतिहास से दरकिनारे कर दिया जाता है कि भाई इसमें तो बातें ही अलग अलग हैं। दो हज़ार बीसी के आसपास की बातें यहाँ पे पता चलती हैं, लेकिन उस समय का अयोध्या का अगर एक्सटेंशन देखते हैं, एक्सप्लोरेशन करते हैं, तो उस पीरियड की सेटलमेंट नहीं पता चलती। उससे बाद का सेटलमेंट हमें अयोध्या का पता चलता है दो हज़ार बीसी में। अलग कल्चर थे, अलग तरीके का था, और उससे चीज़ें पता चलती हैं कि हाँ रामायण हुई है तो उसके बाद हुई होगी। तो रामायण का मैंने काल आपको बताया होगा था जब मैं रामायण को पढ़ा रहा था, तो वो वीडियो आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। भगवान श्री कृष्ण की अगर बात करें तो अगर देखें तो ये ट्रेस मिलते हैं हमें दो सौ बीसी से तीन सौ बीसी के बीच के पीरियड में। तो उस समय और महाभारत काल जो है वो कहाँ पता चलता है हमें, टेंथ सेंचुरी बीसी के कहीं पीरियड में हुआ। तो अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके की जानकारी मिलती है। कहीं टेंथ सेंचुरी बीसी में मिलता है, कहीं सेकंड सेंचुरी बीसी में मिलता है, कहीं सेवन सेंचुरी बीसी की बात हो जाती है। एक एग्जैक्ट टाइमलाइन नहीं मिलती, एग्जैक्ट हिस्टोरिक फिगर के बारे में हमें पता नहीं चलता, इसलिए कई बार डिस्टर्बेंस यहाँ पे हो जाता है। ठीक है, ये RS Sharma में यूं का त्यों समय काल लिखा हुआ है। मैंने आपको अलग-अलग Sources के हिसाब से बहुत सारे समय काल बताए थे जब मैं आपको रामायण महाभारत पढ़ा रहा था। अब बात आती है कि रामायण महाभारत की जो घटनाएं हैं वो एक और बड़े रीज़न की वजह से भी जो है थोड़ी सी डिस्टर्ब कंफ्यूजिंग हो जाती हैं, क्योंकि रामायण और महाभारत जो इपिक हैं, ये जो महाकाव्य हैं, ये अलग-अलग एजेस में डेवलप हुए हैं। मैंने आपको जैसे बताया था अभी कि दसवीं शताब्दी ईसा पूर्व से फोर्थ सेंचुरी एडी तक, ईसा के बाद ईस्वी सन में महाभारत बना। इतने लंबे समय में चौदह सौ सालों में वो इपिक जो है डेवलप हुआ है, तो उसमें जो है चीज़ें थोड़ी बहुत इधर उधर तो होंगी, जिसकी वजह से स्पेसिफिक एरा का हमें एक जो है समझने में प्रॉब्लम होती है। अब बात आती है जैन और बुद्धिस्ट लिटरेचर की। अब जैनिज्म और बुद्धिज़्म दो रिलीजन इंपॉर्टेंट रिलीजन है, आप जानते हैं, लेकिन उनके अंदर जो प्रॉफिट हुए, जो प्रॉफिट बोलें या उनके जो आप बोल सकते हैं जो रिलीजियस हेड हुए, उनके तीर्थकरण हुए जैसे जैनिज्म में, और बुद्धिज्म के लिए गौतम बुद्धा का जब जन्म होता है तो इनके जो फिगर्स हैं वो हिस्टोरिक फिगर्स हैं, उनके बारे में हमें जानकारी बहुत सारे Sources से मिलता है। और क्योंकि ये पीरियड भी काफ़ी लेट था, छह सौ बीसी के आसपास का पीरियड था, छह सौ बीसी के आसपास का था, वहाँ पौराणिक लिटरेचर और जो vedic literature वो पंद्रहवीं शताब्दी से शुरू हुआ और यहाँ पे छह सौ बीसी में शुरू हुआ है, पाँचवीं छठी शताब्दी बीसी में चल रहा है। तो बुद्धिस्ट लिटरेचर जो है वो पाली भाषा में लिखा गया और पाली भाषा एक प्राकृत की ही फॉर्म है, और जो आपका जैन लिटरेचर है वो प्राकृत भाषा में ही लिखा गया। अब बुद्धिस्ट लिटरेचर जो है वो फर्स्ट सेंचुरी बीसी में श्रीलंका में कंपाइल किया गया, श्रीलंका तक पहुँच चुका था बुद्धिज्म। आपको पता है कि सम्राट अशोक के समय उनके जो बच्चे थे इंद्र और उनकी बेटी का क्या नाम था, मैं नाम भूल रहा हूँ, अभी मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको, तो वो श्रीलंका गए थे, वहाँ से बुद्धिज्म की शुरुआत श्रीलंका में हुई। उसके बाद बुद्धिस्ट लिटरेचर जो वो कंपाइल हुआ श्रीलंका में, लेकिन उसमें गौतम बुद्धा की लाइफ के अतिरिक्त उनके कंटेम्प्रेरी जो रूलर्स थे उनके बारे में काफ़ी जानकारी है। मगध का रूलर कौन है उस समय, ईस्टर्न यूपी, बिहार, यहाँ पे कौन कौन लोगों ने रूल किया, उनके बारे में काफ़ी डिटेल में इंफॉर्मेशन मिलती है। ठीक है, गौतम बुद्धा का पीरियड जो था वो मगध के राइज के समय था। महाजनपद पीरियड जब था उसमें मगध ताकतवर होता जा रहा था। अजात शत्रु, बिंबिसार, ये लोग जो हैं ये गौतम बुद्धा के जो हैं वो समकालीन थे, तो उनके बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलती है। उनके बाद के समय काल के बारे में भी पता चलती है, जिन्होंने बुद्धिज़्म को पैट्रोनेज दी या बुद्धिज़्म के लोगों को पैट्रोनेज नहीं दी, उनके बारे में जानकारी हमें बुद्धिस्ट लिटरेचर से मिलती है। और यहाँ पे ये भी पता चलता है, ये भी जानकारी मिलती है कि गौतम बुद्धा जो हैं, जिनका नाम पहले सिद्धार्थ था ऑब्वियसली, ये जो हैं ये 550 जन्म लेने के बाद अब आए हैं, इनसे पहले और भी कई सारे बुद्धास हो चुके हैं। इस तरीके की कहानियां हमें जातक कथाओं में मिलती है, और जातक कथाएं कुछ इस तरीके की कथाएं हैं जिसमें बुद्धिज्म में हर एक चीज़ को समझाने के लिए जातक कथाओं का इस्तेमाल किया जाता है। बुद्धिज्म में गौतम बुद्धा के आसपास ये कहानियाँ मंडी जाती हैं और इन कहानियों के माध्यम से कुछ ना कुछ मैसेज देने की कोशिश होती है। बुद्धिज्म का ही कोई मैसेज, कोई फिलोसॉफिकल एंगल समझाने की कोशिश होती है, लेकिन इन कहानियों से भी हमें उस समय के सोशल और इकोनॉमिक कंडीशंस का एक अंदाज़ा लगता है, पता चलता है कि पाँचवीं शताब्दी बीसी से सेकेंड सेंचुरी बीसी के बीच में किस समय किस तरीके का समाज था, किस तरीके का ढांचा था, किस तरीके के लोगों की सोशल और इकोनॉमिक कंडीशन थी, पॉलिटिकल जो उस समय रूलर्स थे उनके बारे में भी हमें जानकारी मिलती है। ठीक है, तो पॉलिटिकल इवेंट्स का भी पता चलता है, सोशल इकोनॉमिक कंडीशंस का भी पता चलता है बुद्धिस्ट लिटरेचर से। इसी तरह से जैन लिटरेचर जो कि प्राकृत भाषा में छपा, जो कि एक लंबे समय तक अलग-अलग तरीके से डेवलप होता गया, ये सिक्स सेंचुरी एडी में वल्लभी गुजरात में कंपाइल किया गया। कंपाइल बाद में किया गया, लेकिन पहले वो छोटे-छोटे अंशों में कहीं ना कहीं था।
अब इसको रिकंस्ट्रक्ट करते हैं और इससे जब चीज़ें को, जानकारियों को जुटाते हैं तो हमें उस समय की पॉलिटिकल history का पता चलता है। ईस्टर्न यूपी, बिहार, महावीर जी के समय का जो समय काल था उस समय से हमें जानकारी मिलती है। उस समय हमें ट्रेड और ट्रेडर्स के बारे में भी पता चलता है, क्योंकि आप जानते हैं कि जैन धर्म को मानने वाले लोग, जैन रिलीजन को मानने वाले लोग ज़्यादातर ट्रेड और ट्रेडर्स में, ट्रेडिंग में चले गए। उनका एग्रीकल्चर करना और बहुत सारी चीज़ें जो है, वैसे तो उनके रिलीजन में एक बहुत ज़्यादा आइडियोलॉजिकली करेक्शन के चक्कर में बहुत सारी चीज़ें तो करना मना ही थी, तो इसलिए जैनिज्म में ज़्यादातर लोग हैं ट्रेड और ट्रेड कॉमर्स की तरफ चले गए। फिर कौटिल्य के अर्थशास्त्र की अगर हम बात करें तो ये देखिए, वैसे कौटिल्य अपने आप में एक कंट्रोवर्शियल फिगर है। कई लोग कहते हैं कि कौटिल्य नाम का कोई एक व्यक्ति था या नहीं था, था कोई कहते हैं नहीं था, कोई कहते हैं कि कौटिल्य जो है वो एक समूह था, कोई स्कूल ऑफ थॉट थी और बहुत सारे लोग थे उनको कौटिल्य कहा जाता था। लेकिन कौटिल्य, चाणक्य, विष्णुगुप्त एक व्यक्ति के तौर पे ज़्यादा देखा जाता है और उन्होंने एक किताब लिखी थी मौर्य वंश के समय पे, जिसमें पंद्रह चैप्टर थे और मौर्य वंश की स्थिति को ये बुक बताती है, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और सोशल history को बताती है मौर्य वंश की। और ये भी कहा जाता है कि कौटिल्य ने ही चंद्रगुप्त मौर्य की मदद करी थी और कौटिल्य ने अपना बदला लेने के लिए धनानंद को मगध के तख्त से हटा के चंद्रगुप्त को राजा बनवाया था। लेकिन चंद्रगुप्त सम्राट एक बहुत बड़े सम्राट रहे, तो उनकी मदद इन्होंने करी थी, ये ध्यान रखिएगा। तो चाणक्य की ये जो किताब है अर्थशास्त्र, ये फर्स्ट सेंचुरी एडी में पूरी तरह से कंपाइल की गई, फाइनल वर्जन इसका तब आया, लेकिन ये फोर्थ सेंचुरी बीसी से कहीं ना कहीं लिखी गई थी और उस समय से ये अवेलेबल थी और इसका final version first century AD में लिखा गया। तो फोर्थ सेंचुरी बीसी में तो कौटिल्य का खुद का समय काल ही था, उसी समय वो राज दरबार में महामंत्री थे किनके, चंद्रगुप्त मौर्य के। उसके बाद बिंदुसार के भी रहे और कुछ समय तक अशोक के भी रहे, ऐसा माना जाता है। तो ये चीज़ है। उसके बाद इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी, इसमें सामाजिक स्थिति को भी बता रखा है, सबके रिलीजन धर्म को, ड्यूटी को भी बता रखा है, उस समय की एडमिनिस्ट्रेशन को भी बता रखा है, मौर्य वंश का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, किस तरीके की धार्मिक स्थिति थी, किस तरीके का सामाजिक स्थिति थी, किस तरीके की इकोनॉमिक कंडीशंस थी, कितनी बड़ी सेना थी, ये तमाम चीज़ें हमें इस किताब से पता चलती हैं। इसी तरह से मुद्रा राक्षस नाम का जो प्ले लिखा गया विशाख दत्त ने, ये भी इस समय की सोसाइटी और कल्चर के बारे में बताता है। फिर नॉन रिलीजियस टेक्स्ट की अगर बात करें, कौटिल्य का अर्थशास्त्र जो है वो पूरी तरह से नॉन रिलीजियस टेक्स्ट में काउंट नहीं किया जाता है, क्योंकि उसमें कई सारी ड्यूटीज़ की बात कर रखी है अलग अलग वर्णों के हिसाब से, तो इसलिए उसे थोड़ा सा रिलीजियस टेक्स्ट की तरफ देखा जाता है। हालांकि उसमें पॉलिटिकल इन्फॉर्मेशन, सोशल इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है, लेकिन फिर भी। उसके बाद अगर बात करें नॉन रिलीजियस टेक्स्ट की, जिसमें रिलीजन्स का कोई लेना देना नहीं है, इसमें ग्रामेटिकल जो वर्क हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। व्याकरण के बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन होती है, जैसे कि अष्टाध्यायी जो बुक है पाणिनि की, वो उस समय के नॉर्थ वेस्ट हिस्से में जो संस्कृत बोली जाती थी उसके बारे में एक डिटेल इन्फॉर्मेशन देती है। हालाँकि उन्होंने पाली टेक्स्ट और प्राकृत टेक्स्ट के बारे में कोई बात नहीं करी और उसके बारे में कुछ नहीं लिखा। पाणिनि का अगर समय काल देखें तो फिफ्थ सेंचुरी का था, साढ़े चार सौ पचास बीसी के आसपास का समय माना जाता है। वी एस अग्रवाल ने ये समय निकाला उनका, जिसमें उन्होंने उनकी किताबों को छापा भी है। उसके अलावा कोई इन्फॉर्मेशन पता नहीं चलती जितना पाणिनि की किताब में हमें पता चलता है जनपद पीरियड के बारे में, महाजनपद पीरियड के बारे में, प्री मौर्यन टाइम्स के बारे में हमें जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो पाणिनि की किताब से बहुत मिलती है। पाणिनि की किताब के ऊपर पतंजलि ने कमेंट्री लिखी थी जिसका नाम क्या है, उसका नाम है महाभाष्यम। तो पतंजलि ने महाभाष्यम लिखी पाणिनि की अष्टाध्यायी के ऊपर एक कमेंट्री के तौर पे, जो कि इंपॉर्टेंट रही। कात्यायन ने वटिकाकारा लिखी और चंद्रशास्त्र जो है पिंगाला ने लिखी। तो ये किताबें काफ़ी महत्वपूर्ण हैं जो कि उस समय के सामाजिक और राजनीतिक ढांचे को बताती हैं। उसके अलावा गुप्ता समय पे या पोस्ट गुप्ता समय पे या गुप्ताओं से पहले मोर, पोस्ट मौर्यन पीरियड में कई सारे नोटेबल राइटर्स ने अलग अलग तरीके की किताबें लिखी जो अलग अलग जानकारियाँ हमें देखती हैं। जैसे कालिदास जो कि भारत के सबसे महान कवियों में से एक थे संस्कृत भाषा के, उन्होंने कुछ प्ले लिखे, कुछ कविताएँ लिखी, जैसे मालविका अग्निमित्रम, जिसमें उन्होंने पुष्यमित्र शुंग के जीवन काल के इवेंट्स के बारे में बताया है। फिर उन्होंने मौर्य वंश के बारे में भी बात की है। अभिज्ञान शाकुंतलम में उन्होंने गुप्ता वंश के बारे में बात करी है। तो गुप्ता वंश के समय पे कालिदास का समय काल माना जाता है और उन्होंने कई किताबें यहाँ पे लिखी। भाषा और शूद्रक ने कुछ प्ले लिखे जो कि हिस्टोरिकल इवेंट से रिलेटेड थे। बाण भट्ट ने हर्ष चरित्र लिखे, राजा हर्ष चरित्र, हर्षवर्धन जो कि वर्धन डायनेस्टी के थे आगे, उनके बारे में और कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट्स को साथ में लेते हुए उन्होंने उस किताब लिखी। वक्पति ने जो है कुछ किताब लिखी जो कि यशोवर्मन ऑफ कन्नौज के जो राजा थे उनके ऊपर उन्होंने किताब लिखी। तो वाकपति जो है उनकी किताब से हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है। फिर बिल्हन ने विक्रम देव चरित्रा नाम की किताब लिखी जिसमें उन्होंने चालुक्य वंश के विक्रमादित्य राजा की विक्ट्रीज के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन दी है। उसके अलावा कल्हण की राजतरंगिणी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट किताब है। तो इस तरह से बहुत सारी किताबें हैं। मैंने दो वीडियो बनाए थे दोस्तों, अगर आप देखना चाहें कि important books of ancient history और important books of medieval history, तो इसमें आप Success Plus Academy के नाम साथ नाम के साथ सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारी किताबें मिलेंगी और उनके साथ उनका कंटेंट भी मैंने डिस्कस किया है कि कौन सी किताब किसने लिखी, कौन से पीरियड में लिखी और क्या जानकारी देती है। कुछ बायोग्राफिकल वर्क्स भी थे, जैसे कि हर्षचरित्र अभी बात करी मैंने बाण भट्ट की जो किताब है सेवन सेंचुरी एडी में लिखी गई। वैसे ये किताब हर्षवर्धन के सोशल लाइफ और कोर्ट लाइफ के बारे में बताती है। उसके अलावा नंदी ने जो किताब लिखी रामचरित्र, ये बारहवीं शताब्दी में लिखी गई थी। रामचरित्र मानस जो है वो लिखी गई है आगे फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी में। कब लिखी गई है वो तो लिखी है तुलसीदास जी ने। ये रामचरित्र है, ये बारहवीं शताब्दी में लिखी गई, ठीक है।
और इसके कैवेरा पीजेंट्स और पाल प्रिंसेस रामपाल के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ उसके बारे में बताई गई है। तो रामपाल के बारे में है, प्रिंस रामपाल की जीत और उसके बारे में बताया गया। जो पाल डायनेस्टी थी बंगाल वाले हिस्से में, उसकी बात है यहाँ पे। बिल्हान विक्रम ने किताब लिखी विक्रमादित्य की जो कहानी है वो मैंने अभी आपको बताया। अतुल ने मुशिका वंश के बारे में लिखा जो कि नॉर्थ, नॉर्दर्न केरला का एक वंश था, मुशिका वंश। और इन सभी में एक आपको दिक्कत लगेगी, लिमिटेशन लगेगी कि सभी ने अपने अपने राजाओं के बारे में किताबें लिखी। जब बाण भट्ट हर्षचरित हर्षवर्धन के अच्छे दोस्त थे तो उनके बारे में अच्छा ही लिखेंगे, बुरा तो लिखेंगे नहीं। तो इनके अंदर आपको कुछ एग्जेक्रेशन नज़र आएगा कि वो अपने राजा की कुछ बढ़ा चढ़ा के बातें लिखते हैं, ठीक है। ऐसा Inscriptions में भी होता था, जैसे इलाहाबाद Inscriptions में समुद्रगुप्त के बारे में काफ़ी यूलॉजिकल फॉर्म में लिखा गया, उसी तरह से Literary Sources में भी होता था। अब दक्षिण भारत की बात कर लेते हैं। उत्तर भारत में बहुत सारा लिटरेरी वर्क हो गया, vedic literature की हमने बात कर ली, उसके अलावा हमने जैन और बुद्धिस्ट लिटरेचर की बात कर ली, कुछ नॉन पॉलिटिकल बैकग्राउंड और नॉन रिलीजियस टेक्स्ट की भी बात कर ली। अब हमने संगम लिटरेचर की बात करनी है, और संगम लिटरेचर मतलब चेरा चोला और पांड्या डायनेस्टी जो दक्षिण भारत की संगम एज की डायनेस्टीज थी, थर्ड सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी एडी के आसपास का जो समय था, वहाँ के पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिक इतिहास को अगर हम पढ़ना चाहते हैं तो हमें संगम लिटरेचर पढ़ना पड़ता है, जो कि इंडिया का अर्लीस्ट तमिल टेक्स्ट बोला जा सकता है। अर्लीस्ट तमिल टेक्स्ट है ये, जिसको पैटर्नाइज किया था पांड्या वंश के राजाओं ने, और इन्होंने बहुत सारे पोइट्स को पैटर्नाइज करके संरक्षण देके, उनको पैसा देके ये एक कॉलेज, एक असेंबली बुलाई थी, और उसके अलग-अलग फेजेस में असेंबली होके संगम लिटरेचर लिखा गया। बहुत सारा संगम लिटरेचर तो आज के समय मिसिंग है, मिलता नहीं है, लेकिन जो भी मिलता है उससे हमें यहाँ से थर्ड सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी एडी के बीच का बहुत सारा जो है डेटा और इतिहास जो है वो पता चल जाता है। तो बहुत सारे राजाओं और उनकी डायनेस्टीज़ के बारे में दक्षिण भारत के बारे में हमें जानकारी मिलती है, चेरा चोला और पांड्या वंश के बारे में स्पेशली। तो फोर्थ सेंचुरी एडी तक की जानकारी मिलती है। तकरीबन तीस हज़ार लाइन्स की पोएट्री अभी तक हमें मिल चुकी है यहाँ पे। और इनके एंथ्रोलॉजिकल जो एट एंथ्रोलॉजिकल अरेंजमेंट्स हैं उनको इटुलोकोई कहा जाता है। और इसके दो मेन ग्रुप हैं, पट्टिनेकिलनाकू जिसमें अलग अठारह कलेक्शंस हैं, और दूसरा पट्टू पुट्टू, इसमें टेन दस सॉन्ग्स हैं यानी दस पोएम्स हैं। तो ये जो है फॉर्मर जो है इसमें पहले वाला जो है वो ज़्यादा पुराना है, तो ये पहले ही लिखा गया होगा पहले वाले संगम में। यानी संगम का मतलब क्या होता है, मिलन। मिलन यानी कि जब पोइट्स मिले होंगे और उन्होंने कंपाइलेशन किया होगा उस समय के इतिहास का, उस समय के राजाओं के बारे में जानकारी का, तो ये पहले लिखा गया, उसके बाद दूसरे संगम में ये लिखा गया होगा। कुछ संगम जो है वो मिले भी नहीं, ठीक है।
तो यहाँ पे बहुत सारी जो जानकारी मिलती है वो Inscription से भी हमें जो है इंटररिलेट लगती है और पता चलता है कि इसमें जानकारी काफ़ी सही है। अब यह है कि संगम लिटरेचर vedic literature से कैसे डिफरेंट है। पहली बात तो संगम लिटरेचर थोड़ा सेक्युलर है नेचर वाइज, इसमें रिलीजन की कोई ज़्यादा बात हो नहीं रखी है। यहाँ पे जो पोएम्स है उसमें राजाओं को हीरोज़ की तरह और उनकी वाइफ्स वगैरह को हीरोइंस, मतलब उनको एक हीरो की तरह प्रोटेंट किया गया है। वॉरियर्स, उनके बैटल्स और उनके बीच में जिस तरीके के रिलेशंस थे आपस के राजाओं के बीच में, वो उसको बताया गया है। तो मिलिट्री एक्सप्लॉइट्स के बारे में यहाँ पे डिटेल्स मिलती हैं आपको। ग्रामर की क्वालिटी जो है वो बहुत अच्छी है यहाँ पे। यहाँ पे इंडो ग्रीक्स के बारे में भी जानकारी मिलती है हमें, किस तरह से वो वैशाल आए, किस तरह से वो लोग आए, कितना उनके, किस तरीके की उनकी स्थिति थी, तो ये बात उनसे पता चलती है। और उनका ट्रेड रिलेशंस कैसे थे बाकी भारतीय राजाओं के साथ। तो संगम लिटरेचर कोई आर्टिस्टिक पोएम या कोई रिलीजियस टेक्स्ट नहीं है, रिलीजियस लिटरेचर नहीं है, बल्कि ये सोशो इकोनॉमिकल और पॉलिटिकल लाइफ को बताता है दक्षिण भारत के उस टाइम की, जो कि अर्ली क्रिश्चियन सेंचुरीज़ की अगर बात करें आप, अर्ली उससे भी पहले की थर्ड सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी एडी की बात करें तो भारतीय जो Literary Sources हैं, जो रिटर्न रिकॉर्ड्स हैं, उनकी सीमाएँ क्या हैं। सीमाएँ कि हम भाई उसी से इतिहास लिख देते, अगर उसकी कोई सीमाएँ नहीं होती तो उसमें लिखा तो है ही सब कुछ, उसी से हम बोल देते कि ये पॉलिटिकल इतिहास है, ये सामाजिक इतिहास है, ये सामाजिक ढांचा था उस समय का, ये इकोनॉमिक history है भारत की। सबसे पहले बात तो यह है कि पेंटिंग्स तो थी नहीं उन कागज़ों के ऊपर, पेंटिंग्स कुछ खदानों में मिलती है, कुछ खानों में मिलती है, अलग-अलग जगहों पे, वो अलग बात है। लेकिन जो मटेरियल हमें मिलता है, सॉफ्ट मटेरियल जिसके ऊपर वो लिखे गए, पाम लीव्स और पेपर्स, जो बेसिक पेपर्स थे उस समय, बाग्स थे, उनके ऊपर लिखा गया, उनको सबसे पहले तो प्रिजर्व रखना अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती है। तो बहुत सारे जो मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं, जो फ्रजाइल्स हैं, उनको सबसे पहले तो मैनुअली कॉपी करना पड़ता है एक से दूसरी जगह पे, ताकि उसको सुरक्षित रखा जा सके। और जब कॉपी किया जाता है तो कुछ ना कुछ एरर हो जाती है, कुछ व्याकरण में दिक्कत आ जाती है, या किसी तरीके का कुछ भाग मिसिंग होता है जिसकी वजह से उसका इंटरप्रिटेशन जो है वो थोड़ा सा गलत हो सकता है। तो ये एक बड़ी चुनौती रहती है। उसके बाद अगर बात करें हिस्टोरिक घटनाओं की, तो इसमें प्राचीन भारतीयों को इतिहास नहीं लिखना था, उन्हें तो अपने समय के बारे में, एक पर्टिकुलर विषय के बारे में सब्जेक्टिव चीज़ें लिखनी थी, तो उन्होंने क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का ध्यान नहीं रखा। एक ने कुछ जानकारी किसी समय की बता दी, दूसरे पुराण में कुछ जानकारी दूसरे समय की बता दी, तो अलग-अलग लोगों ने लिखा, अलग-अलग तरीके से लिख दिया। कुछ ऐतिहासिक घटनाएँ जो हमें पता चलती हैं, जैसे कि अलेक्जेंडर का इन्वेजन, यानी सिकंदर ने जो भारत पे आक्रमण किया, पोरस राजा के साथ उसकी लड़ाई भी हुई थी, उसका कोई मेंशन नहीं पता चलता हमारे vedic literature में या इस तरह की चीज़ों में, वो हमें ग्रीक Sources की मदद से पढ़ना पड़ता है। तो इस तरह से चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं कि भारत की बहुत सारी इस पूरे Literary Sources की रिलीजियस नेचर के होने की वजह से कहीं ना कहीं वो बायस भी नज़र आता है। किसी बार कभी वो एक वर्ण की तरफ बायस नज़र आता है, क्योंकि ब्राह्मणों के पास पूरी पावर थी, वही लिखने वाले थे, वही थे सब कुछ, तो हो सकता है उनकी तरफ थोड़ा सा बायस्ड हो। तो इस तरह से चीज़ें जो हैं हमें थोड़ा सा लिमिटेशंस की तरफ नज़र आता है कि एंशिएंट इंडियन history को अगर हम देखें तो Literary Sources इनफ नहीं है। उसके बाद हमने पहले आर्कियोलॉजी तो पढ़ी ही है, Inscriptions भी पढ़ लिए, Coins भी पढ़ लिए, Literary सोर्स भी पढ़ लिए। अब हम foreign accounts की चल, तरफ चलते हैं। Foreign accounts की अगर बात करें तो ग्रीक, रोमन्स, चाइनीज़, ये कुछ foreign accounts हैं जो कि ancient history के बारे में हमें पता चल, बताते हैं। तो संड्रोकोटस नाम के एक राजा का जिक्र पत-, मिलता है हमें जब हम ग्रीक history के बारे में पढ़ते हैं, अलेक्जेंडर के समय की बात करते हैं, तो 326 बीसी में अलेक्जेंडर ने भारत के ऊपर अटैक किया था। उस समय धनानंद राजा था भारत का, लेकिन धनानंद के कुछ समय बाद ही 322 बीसी में चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को हटा के राजा बन गए थे वो। और सदोंतकट जो है, संद्रोकटस की जो बात हो रखी है वो चंद्रगुप्त के बारे में बात हो रखी है कि 322 बीसी में एक व्यक्ति जो है उसका नाम संड्रोकोटस था और वो आके सत्ता को संभालता है, भारत का बहुत बड़ा ताकतवर सम्राट बनता है वो। तो वो किसकी बात हो रखी है? चंद्रगुप्त की बात हो रखी है। फिर उसके बाद बिंदुसार की भी बात इसी तरह से होती है, उसको भी एक अलग नाम दे दिया, अशोक को भी नाम दे दिया। इस तरह से foreign accounts से हमें इन मौर्य वंश के राजाओं के बारे में जानकारी मिलती है और स्पेशली हमें मिलती है मेगस्थनीज की बुक इंडिका से। मेगस्थनीज को भारतीय इतिहास का फादर कहा जाता है, एक ग्रीक हिस्टोरियन जिसको भारतीय इतिहास का फादर कहा जाता है, बड़ी बात है, तो ये ध्यान रखिएगा। फादर ऑफ इंडियन history कौन है? मेगस्थनीज। कहाँ से था ये? ग्रीस से, एंशिएंट यूनान से था। फादर ऑफ history किसे कहा जाता है? हेरो, हेरोडोटस को। वो भी कौन था? ग्रीस से था, ग्रीक था वो। तो हेरोडोटस को तो पढ़ा चुका हूँ मैं, मेगस्थनीज को जल्दी ही पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है। उनकी बायोग्राफी वगैरह और उन्होंने किस तरह से काम किया उसकी बात करेंगे। अब बात आती है कि इन्होंने मौर्य एडमिनिस्ट्रेशन की बात करी, भारतीय सोशल क्लासेस की बात करी और सोशल क्लासेस के अंदर चार वर्णों से भी ज़्यादा सात वर्णों जैसे चीज़ों की बात कर ली इन्होंने, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ वगैरह की बात करी मौर्य पीरियड की, तो वो सब चीज़ें बताई, कितनी बड़ी सेना थी और ये सब बातें बताई। थोड़ी सी चीज़ें एग्जैगरेट करी इन्होंने, थोड़ी नहीं काफ़ी एग्जैगरेट करी। उसमें आपको नज़र आता है कि बहुत बड़ी सेना का बहुत बड़ा जिक्र हो रखा है, जो कि आपको नज़र आता है कि अरे बहुत ही बड़ा ताकतवर साम्राज्य था। हालांकि था ही, वैसे देखा जाए तो कि मौर्य साम्राज्य कितना बड़ा साम्राज्य था और वो ऐसे ही तो बना नहीं होगा, उसमें बहुत सब कुछ चीज़ें थी, लेकिन फिर भी एग्जैगरेट करी इन मेगस्थनीज ने, उसमें दो राय नहीं है। उसके बाद कुछ और ग्रीक और रोमन्स के अकाउंट्स में हमें जानकारी मिलती है सेकंड सेंचुरी बीसी के आसपास के समय की, जिसमें भारतीयों के जो रोमन एम्पायर के साथ रिलेशंस थे, relations for example mainly trade relations थे, उनकी बात हो रखी है। एक बुक है जिसका नाम है Periplus of Erythraean Sea. Erythraean Sea मतलब उस समय का इंडियन ओशन को इरिथियन सी कहा जाता था, और ये Periplus of Indian Erythraean Sea में यहाँ पे जो रोमन साम्राज्य था, काफ़ी बड़ा साम्राज्य था, आपको पता होगा।
इसके साथ भारत के जो ट्रेड रिलेशंस थे, क्या क्या ट्रेड करते थे, कौन राजा कहाँ पे था, तो उससे हमें जानकारी मिलती है। और भारत में कुछ सिक्के भी मिले हैं रोमन साम्राज्य के उस समय के, तो उससे हमें एक कंफर्मेशन पता चलता है कि हाँ इनके साथ रिलेशंस थे। फिर टोलमीज जियोग्राफी, टोलमी ने जो जियोग्राफिकल मैप बनाया था वर्ल्ड का, उसके हिसाब से इंडियन ओशियन और इंडिया की स्थिति को भी समझाया था, तो उससे भी हमें जानकारी मिलती है कि इन लोगों को इंडिया के बारे में जानकारी थी और इंडिया के साथ इनके ट्रेड और कॉमर्स के रिलेशंस भी थे और इंडिया को ये समझते थे कि किस तरीके का देश है, तो उनसे भी हमें जानकारी मिलती है फर्स्ट सेकंड सेंचुरी के आसपास में जो रेड सी, पर्शियन गल्फ और इंडियन ओशन से जो ट्रेड होता था। फिर एक प्लिंथी नेचुरल हिस्टोरिया नाम की किताब है, उससे हमें इंडिया के साथ इटली के जो ट्रेड थे, मतलब बेसिकली उस समय का रोम या रोमन साम्राज्य, उससे पता जानकारी चलती है। फिर लास्ट बुक जो पता चलती है हमें, वो पता चलती है हेलेनिस्टिक एरा की, फिफ्थ सेंचुरी के आसपास की, कॉस सॉरी ग्रेको रोमन स्कॉलर जो थे, ग्रेको रोमन स्कॉलर जो लास्ट थे बेसिकली हेलेनिस्टिक पीरियड के। हेलेनिस्टिक पीरियड यानी कि पोस्ट अलेक्जेंडर पीरियड, अलेक्जेंडर की मृत्यु के बाद का जो समय था जहाँ पे उसके अलग अलग जर्नल्स ने अलेक्जेंडर के साम्राज्य को समझा बांट लिया था, उसे हेलेनिस्टिक कल्चर और पीरियड कहा जाता है। तो उस समय इजिप्ट में भी हेलेनिस्टिक कल्चर था। तो कॉस्मोस इंडिकोप्लेस्टस नाम की एक किताब लिखी जिसमें उन्होंने काफ़ी सारी जानकारी दी कि क्रिश्चियंस मिशनरीज कैसे कैसे भारत तक पहुँचे, श्रीलंका तक पहुँचे और हॉर्स ट्रेड होता था, इन चीज़ों के बारे में उन्होंने डिस्कस किया है 550 के आसपास, ठीक है। उसके बाद बात आती है चाइनीज़ अकाउंट्स की। चाइना के कुछ स्कॉलर्स भारत आए थे, मेनली वो स्टडी करने आए थे बुद्धिज़्म की। बुद्धिज़्म आप जानते हैं कि आज भी चाइना में एक बड़ा पॉपुलर रिलीजन है, मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन बुद्धिज़्म के कुछ ना किसी अंश को फॉलो करती है। तो फाइहान और हाइनसांग जैसे ट्रेवलर्स भारत में आए और बुद्धिज़्म की स्टडी करने आए। तो पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व, पाँचवीं शताब्दी ईसा नहीं, ईसा के बाद ईस्वी सन यानी फिफ्थ सेंचुरी एडी और सेवन सेंचुरी एडी के आसपास ये लोग ज़्यादा आए। तो फिफ्थ सेंचुरी में आया ये आपका फाइहान गुप्ता वंश के समय पे, और इसने सोशल, रिलीजियस और इकोनॉमिक कंडीशंस बताई गुप्ताओं के समय की। और फिर हिंसांग आया सम्राट हर्षवर्धन के समय पे, तो हर्षवर्धन के समय की जो स्थिति है वो उसने जाके लिखा अपने चाइनीज़ अकाउंट्स में वहाँ पे। तो हर्षवर्धन और गुप्ताओं के समय की जानकारी हमें चाइनीज़ अकाउंट से भी मिलती है, फाइहान और हिंसांग से। फिर बात आती है Village studies की। Village study की ज़रूरत क्या है? देखिए, अलग अलग गांव-गांव जाके उनके कल्चर, गांव के लोगों का कल्चर, फेस्टिवल्स और उनके ट्रेडिशंस को जब हम स्टडी करते हैं तो हमें पता चलता है कि एंशिएंट ट्राइबल सोसाइटीज़ किस तरह से रहती थी। उनका जो मेन जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो हमें आज भी देखने को मिल जाते हैं। बहुत सारे ट्राइबल्स तो आज भी ट्राइबल तरीके से रहते हैं, तो उनके बारे में जब स्टडी करते हैं तो हमें हमारे एंशिएंट लोगों के बारे में जानकारी मिलती है। बहुत सारे ट्राइब्स आज भी मेन स्ट्रीम में जुड़े नहीं हैं, तो वो जब सेपरेट रहते हैं, अलग तरीके के कल्चर ट्रेडिशंस को फॉलो करते हैं, अलग तरीके के रिचुअल्स को फॉलो करते हैं, तो हमें पता चलता है एंशिएंट टेक्स्ट सेक्ट्स के बारे में, प्राचीन जो पंथ थे, रिलीजन थे, उनके बारे में पता चलता है। इंस्टीट्यूशन ऑफ मैरिज और फैमिली के बारे में पता चलता है, सोशल स्ट्रक्चर के बारे में पता चलता है। तो ये चीज़ें पता चलती हैं कि पुराने समय पे किस तरह से चीज़ें थी, अनटचेबिलिटी कितनी थी, सामाजिक ढांचा कैसा था। तो ये चीज़ें हमें प्राचीन काल के इन अलग अलग गाँवों में जाके, जहाँ पे खुदाई से भी हमें इन चीज़ों के बारे में पता नहीं चलता, Literary sources से भी नहीं पता चलता, तो वहाँ पे स्टडी जाके करनी पड़ती है, उससे चीज़ें पता चलती हैं। अब फॉर एग्जांपल देखिए, भारत में ब्रिटिश एरा में अठारह सौ उनतीस में कानून बना के सती प्रथा का अंत कर दिया गया था, अबोलिश कर दिया गया था। लेकिन अगर बात करें तो बीसवीं शताब्दी तक सती सिस्टम आपको मिलता है, 1930 के दशक तक आपको बिहार में मिलता है, राजस्थान में एक सती का केस हुआ था बीसवीं शताब्दी के काफ़ी लेट पीरियड में। तो इतना सब आपको देखने को मिलता है जब आप अलग-अलग जगहों पे जाके देखते हैं कि किताबों में पढ़ने पे तो आपको सती प्रथा अठारह सौ उनतीस में ख़त्म नजर आएगी, लेकिन जब आप देखेंगे कि घटनाएं तो अभी भी हो रही हैं, ऐसी अभी तो नहीं, मतलब उसके बाद भी हुई हैं काफ़ी लंबे समय तक। और आप जानते हैं कि समाज का जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो एक लंबे समय पे हो, समय लगता है उसमें होने में। एक कानून बना के आप समाज में कोई सुधार ज़्यादा लंबे समय तक ला नहीं सकते, जल्दी से नहीं ला सकते। सामाजिक बदलाव होने में समय लगता है। तो वो सामाजिक बदलाव को समझने के लिए अलग-अलग जगहों पे जाके Village study की जाती है। ठीक, फिर Natural Sciences का भी सहारा लिया जाता है। सोशल साइंसेस में सोशल साइंस का तो इस्तेमाल किया जाता ही किया जाता है ऑब्वियसली, लेकिन केमिस्ट्री, जियोलॉजी और बायोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जाता है। जब आप एविडेंसेस की स्टडी करते हैं तो केमिस्ट्री के सहारे ही आप उनकी कार्बन डेटिंग के माध्यम से या किसी दूसरे तरीके की रेडियो एक्टिव डेटिंग के माध्यम से उनका समय काल निकालते हैं। जियोलॉजी के माध्यम से हम रॉक्स का, एडिक्ट्स का, रॉक एडिक्ट्स वगैरह, सोइल वगैरह की स्टडी करते हैं। बायोलॉजी के माध्यम से, इवोल्यूशन के माध्यम से हम जानते हैं कि एनिमल्स या जो ह्यूमन बींग्स हैं उनके इवोल्यूशन की स्टडी करते हुए जानते हैं कि वो कुछ कौन से एरा के थे, किस तरीके का उनका डेवलपमेंट हुआ और क्या-क्या उनका स्ट्रक्चर रहा है। तो साइंस का भी एक इम्पोर्टेंट रोल रहता है। फिर Historical Sense, अल्टीमेटली हम इन सभी चीज़ों को स्टडी करने के बाद archaeology, literary source, inscriptions, coins, village study, इन सब के बाद अल्टीमेटली हमें जब हिस्टोरिक कंस्ट्रक्शन करना है, history का कंस्ट्रक्शन करना है, तो हमारा Historical Sense भी काम होना आना चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि हमें किस तरह से चीज़ों को आपस में जोड़ना है। कोई Archeological डेटा कुछ कह रहा है, Literary सोर्स क्या कह रहा है, तो कौन सी चीज़ को मानना है, Archeological एविडेंस को कितना मानना है और उसकी स्टडी से हमें इंटरप्रिटेशन कैसे करना है। अब खुदाई करेंगे तो आपको भी कोई ब्रिक मिल जाएगी, कोई भी ब्रिक मिल जाएगी। आज से मान लो हज़ार साल पुरानी कोई ईंट मिल गई, उससे आप खुदाई करके उसके और वहाँ पे कोई सभ्यता मिली है, पोट्री मिली है, तो उस पोट्री के माध्यम से हम उसे समझ पाएँ, इसके लिए आपको सेंस होना बहुत ज़रूरी है। एक इसके लिए बेसिकली ऐसा नहीं है कि आप एक ही लेक्चर में या किसी चीज़ में समझेंगे, इसकी स्टडी होती है कि आप अलग-अलग तरीके के मटेरियल के रिमेन्स को स्टडी करके उसके किस नतीजे पे पहुँचते हैं। और जब आप अलग-अलग तरीके के Literary sources को भी जब आप पढ़ते हैं तो उससे किस नतीजे पे पहुंचते हैं। तो नतीजे पे पहुंचने से पहले आपका सेंस डेवलप होना चाहिए। और आप जब पढ़ते हैं, फॉर एग्जांपल पुराणों को पढ़ते हैं तो अठारह पुराण हैं, सब पुराण भी हैं अठारह, माइनर पुराण और मेजर पुराण दोनों की अठारह अठारह संख्या है। उसमें आपको इवेंट्स, प्लेस और बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं। कई चीज़ें ऐसी भी बताई गई हैं जो फ्यूचर टेंस की हैं कि भविष्य में ऐसा होगा। अब भविष्य में घटी जो घटनाएं घटित हुई ही नहीं है उनके बारे में भी चीज़ें पता चली गई हैं। इसका मतलब ऐसा भी तो हो सकता है कि उन्होंने जिस दौर में जो चीज़ें लिखी वो भी एक आकलन के हिसाब से लिखी, क्या उनमें सच्चाई है या नहीं है ये हमें सेंसेस के हिसाब से समझना पड़ेगा। उन्होंने युगों की बात करी, मैंने आपको ये चीज़ पहले ही पढ़ा दी है कि चार युगों की बात करी कि धर्म का जब विनाश होता जाएगा तो वो युग घटते हुए क्रम में है ये कि सतयुग सबसे आदर्श युग था, आइडियोलॉजिकली गोल्डन पीरियड था, फिर ये सिल्वर पीरियड माना जाता है त्रेता युग, फिर उसके बाद ब्रॉन्ज पीरियड और फिर आयरन पीरियड, यानी कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पाप का जो है राइज हो गया। ये बेसिकली कहा जाता है कलयुग। तो पाप बढ़ता चला जाता है युग के साथ साथ, ये बात मैंने आपको बताई थी। लेकिन इस चीज़ को किस तरह से माने कि भाई एक युग चला है जिसमें सत्रह लाख अट्ठाईस हज़ार साल चले हैं और उसकी बात यहाँ पे हो रखी है। सत्रह लाख अट्ठाईस हज़ार साल पुराना तो कोई इतिहास भारत में मिलता नहीं, किसी सभ्यता का, किसी कल्चर का नहीं मिलता है। राजाओं की बात हो रखी है वहाँ पे, हम तो राजाओं की बात ही नहीं करती हैं जब तक हम महाजनपद पीरियड में नहीं पहुँचते हैं। उससे पहले तो बेसिक चीज़ें थी, मतलब बहुत ही अलग तरीके का छोटा सा नॉमिनल ढांचा था पॉलिटिकल स्ट्रक्चर। यहाँ पे सतयुग की बात हो रखी है और सतयुग में हरिश्चंद्र राजा की बात होती है। तो इनको मानना कितना स्वीकार्य है और कितना स्वीकार्य नहीं है ये भी इम्पोर्टेंट है। Historical Sense होना भी ज़रूरी है। हम हिस्टोरिक एरा को एराज के हिसाब से पढ़ते हैं कि विक्रम संवत सत्तावन बीसी में शुरू हुआ, शक संवत अठहत्तर एडी में शुरू हुआ, गुप्ता एरा तीन सौ उन्नीस एडी में शुरू हुआ। तो ये अलग अलग कैलेंडर हैं। ऐसे शक संवत कैलेंडर को तो हम नेशनल कैलेंडर की तरह इस्तेमाल करते हैं, लेकिन दुनिया भर में जो मान्य कैलेंडर है वो कौन सा है? वो है आपका ग्रेगोरियन कैलेंडर, जिसमें आप जनवरी से लेकर दिसंबर तक के महीनों को पढ़ते हैं और वो डेट्स आप ज़्यादा मानते हैं। तो इतिहास को हम जब हम पढ़ते हैं तारीखों के हिसाब से तो कैलेंडर हम वही क्रिश्चियन कैलेंडर इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जो कॉमनली दुनिया भर में एक्सेप्टेड है। अब Historical Sense आपको Inscriptions में भी इस्तेमाल करना है। अशोक के Inscriptions में जानकारी आपको मिलेगी, उसके अलावा खारवेल के कलिंग की Inscriptions में आपको इन जानकारी मिलेगी। खारवेल का कलिंग, आप जानते हैं कि कलिंगा को तो अशोक ने फतेह किया था। अब उस कलिंग की लड़ाई के बाद ही ऐसा माना जाता है कि अशोक का जो है हृदय परिवर्तन हुआ था, उन्होंने सोच लिया था कि वह कभी वॉर नहीं लड़ेंगे। तो इस तरीके की चीज़ें यहाँ पे पता चलती हैं कि दोनों को आपस में जोड़ के देखना पड़ेगा आपको कि अशोक के इंस्क्रिप्शन में मिली जानकारी और कलिंग के इंस्क्रिप्शन में मिली जानकारी में कितनी सिमिलरिटीज़ हैं। तो इससे आपको पता चलेंगी चीज़ें। बायोलॉजिकली, बायोग्राफिकल जो वर्क्स हैं भारत में, उसमें आपको थोड़ा सिग्निफिकेंट वर्क नज़र आता है कि हर्षचरित्र, जैसे हर्षवर्धन के बारे में जो किताब लिखी बाण भट्ट ने, उसमें भले ही कुछ कुछ चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के लिखा गया हो, लेकिन फिर भी हमें एक जानकारी मिल जाती है कि हाँ हर्षचंद्र, हरीश, हर्ष चंद वर्धन का समय जो है वो किस तरीके का समय था।
है ना। उस समय का सोशल और रिलीजियस स्ट्रक्चर हमें पता चल जाता है। फाइनली जब हम कंस्ट्रक्ट करते हैं history को तो हमें उन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है कि प्री हिस्टोरिक पीरियड में हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजी, प्रोटो history में भी हमारे लिए आर्कियोलॉजी सबसे इंपॉर्टेंट है। समझने की कोशिश करते हैं उनके स्क्रिप्ट को, जब तक समझ में आएगी तब तक आर्कियोलॉजी से सारा काम चलाना पड़ेगा। लेकिन प्री history से प्रोटो history तक पहुँचते पहुँचते टूल्स वगैरह काफ़ी डेवलप हो चुके हैं, चीज़ें काफ़ी कुछ सीख लिया है आदि मानव ने, तो और वो इस तरफ से सिविलाइजेशन की तरफ चल गया है। फिर हिस्टोरिकल Archeological फाइंडिंग्स भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है। हिस्टोरिकल पीरियड जिसमें राइटिंग्स हैं तो सही, लेकिन उनका इस्तेमाल कितना करना है। आज के समय भारत में तकरीबन 200 से ज़्यादा एंशिएंट साइट्स मिली हैं जिनकी स्टडी करते हैं, लेकिन कितनी, कोई लिमिट नहीं है, कितनी भी Archeological स्टडीज़ कर लें, कितनी भी खुदाई कर लें, क्या पूरे देश को खुदाई करके रख देंगे आप सामने ताकि हम प्राचीन भारतीय इतिहास को समझ पाएँ? ऐसा भी नहीं हो सकता। इसलिए उसकी भी लिमिटेशंस हैं। जहाँ पे ऑलरेडी कोई शहर बसे हुए हैं, गांव बसे हुए हैं, उन लोगों को डिसलोकेट करके वहाँ पे पूरी Archeological एविडेंस जुटाने की भी जो है वो भी रिस्क रहती है। तो इसलिए सिर्फ आर्कियोलॉजी से भी काम नहीं चलता, बाकी चीज़ों का भी सहारा लेना पड़ता है, Inscriptions को भी पढ़ना पड़ता है, एग्जामिन करना पड़ता है टेक्स्ट वगैरह को कि कौन सी चीज़ों को कितना सही माने। अब कोई एक चीज़ है, मान लो एक किताब लिखी गई है, चाहे पुराण लिखा गया है, और इस पुराण में जो जानकारी मिलती है उसे कोई Archeological एविडेंस सपोर्ट करता है तो बहुत अच्छी बात है, दोनों की बात साथ सेम हो गई, तो इससे हम दोनों को उस घटना को क्या कह सकते हैं कि बस सही है ये। और जो घटना आर्कियोलॉजी अलग बताती है, पुराण अलग बताता है, तो आर्कियोलॉजी को बात को ज़्यादा माना जाता है। तो Archeological एविडेंस का सपोर्ट होना काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। कोरिलेशन निकालना Archeological फाइंडिंग्स का Literary Sources के साथ और उस समय के इवन Inscriptions के साथ भी बहुत ज़रूरी होता है। इंस्क्रिप्शन में लिखी हुई जानकारी भी कई बार यूलॉजिकल हो सकती है। राजा ने अपने आप को महान बताने के लिए कोई जानकारी लिख दी हो वहाँ पे, तो उसको चेक करने के लिए हमें उस समय के बाकी Sources का भी सहारा लेना पड़ता है। तो Archeological एविडेंसेस को सबसे ज़्यादा महत्व मिलता है। उसके बाद बाकी जो चीज़ें हैं उनको धीरे धीरे करके, जैसे फिर Inscriptions का महत्व होता है, Coins का भी होता है, Literary Sources का भी होता है। अगर हम मेडाइवल पीरियड में आ जाएंगे तो हमारे सामने Literary Sources की महत्वता जो है वो बढ़ जाती है, क्योंकि उसके बाद बहुत सारे लोग लिखने लग गए थे। कंटेम्प्रेरी पीरियड में सिर्फ वो लोग नहीं लिखते थे जो कि राज दरबार में बैठते थे, वो भी लिखने लग गए थे जो कि स्कॉलर्स थे, अलग अलग जगहों पर रह रहे थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और सारे इवेंट्स का स्टडी करने के बाद फाइनली इतिहास को लिखा जाता है। इस history कंस्ट्रक्शन के लिए केयरफुल होना, Historic Sense होना और सभी चीज़ों की स्टडी के बाद एक सही तरीके से इंटरप्रिटेशन करना बहुत ज़रूरी होता है, बिना किसी एजेंडे के सहारे। एजेंडा अगर कोई होगा तो आप वैसे ही गलत चीज़ें लिखेंगे, चाहे आपके सामने कोई भी उसका रिजल्ट क्यों ना आए, ये होता ही है। फिर जेनेटिक स्टडी भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जो Natural Sciences के अंदर हम पढ़ते हैं, ह्यूमन इवोल्यूशन की बात करते हैं कि कहाँ पे कौन-कौन से लोग रह रहे हैं, उनमें कौन-कौन से ग्रुप्स हैं, हैप्लो ग्रुप्स, उनका ब्लड लाइन, जेनेटिक्स, तो इसमें भी एक महत्वता दी जाती है। विलेज लाइफ और प्रिमिटिव सोसाइटीज़, कंपैरेटिव स्टडीज़, इन सभी का नॉलेज जब इकट्ठा होता है तब फाइनली जाके इतिहास का लेखन होता है। इतिहास लेखन में इतना। अब इसके बाद थोड़ी सी क्रोनोलॉजी को डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको एक आइडिया लग जाए। थ्री मिलेनियम बीसी में भारतीयों ने सबसे पहले लिखना शुरू किया इंडस कल्चर में, लेकिन हम उसे पढ़ना नहीं जानते, वो अनडिसिफाइड स्क्रिप्ट है अभी तक। फिर उसके बाद 1500 से 1000 बीसी के बीच में ऋग्वेद लिखा गया, तो ऋग्वेदिक पीरियड आया। फिर एक, एक हज़ार से पंद्रह सौ, पाँच सौ बीसी के बीच में तीन बाकी बचे हुए वेद लिखे गए। उसके अलावा ब्राह्मणाज, अरण्याज और उपनिषद लिखे गए, तो 500 बीसी तक ये vedic literature काफ़ी हद तक लिखा जा चुका था। फिर 600 से लेकर 300 बीसी के बीच में पीरियड में ये सूत्र लिखे गए, गृह सूत्र और शास्त्र सूत्र, शत्रा सूत्र जैसे और शुल्ब सूत्र जैसे रचनाएं लिखी गई। फिर सिक्स सेंचुरी बीसी में महावीर जी और भगवान बुद्ध का जो है जैन और बौद्ध धर्म का जो राइज हुआ, उसी की वजह से उनका लिटरेचर भी सामने आता है। फिर धर्म सूत्र आ गए 500 से 200 बीसी के बीच में, जैसे कि कौन कौन से सूत्र आ गए, फॉर एग्जाम्पल धर्मशास्त्र और धर्मसूत्र में स्मृतियाँ आ गई, मनुस्मृति, नारद स्मृति वगैरह ये सब आ गए। इवन कुछ और भी आ गए, ये आपके चाणक्य का अर्थशास्त्र वगैरह ये भी आ गए। फिर पाणिनि की अष्टाध्यायी आ गई 450 बीसी में। फिफ्थ सेंचुरी बीसी में महावीर और बुद्धा के बारे में Archeological एविडेंस और कॉन्टेक्स्ट भी मिल गए, जिसकी वजह से उनके लिटरेचर को हिस्टोरिक माना गया। उसके बाद अलेक्जेंडर का इन्वेजन हुआ 326 बीसी में, एक हिस्टोरिक इंपॉर्टेंट घटना। उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य का एक्सेशन हुआ 322 बीसी में। फिर राइटिंग्स का डिसिफरेबल होना शुरू हुआ थर्ड सेंचुरी बीसी में, क्योंकि यहाँ पे जो आपके शिलालेख हैं उनका डिसिफरेबल होना शुरू हो गए, तो उनको पढ़ा जाना शुरू हुआ। हुआ तो वैसे एटीन सेंचुरी में, मॉडर्न पीरियड में हुआ, लेकिन उस समय का यानी कि अशोक सम्राट के जो अभिलेख शिलालेख हैं उनसे हमें जानकारी मिलती है थर्ड सेंचुरी बीसी की। फिर विक्रम संवत की शुरुआत होती है सत्तावन बीसी में। फिर हाथी गुम्पा इंस्क्रिप्शन जो खारवेल के रा, कलिंग के राजा खारवेल ने लिखवाए थे फर्स्ट सेंचुरी बीसी में। फिर फर्स्ट सेंचुरी बीसी में अर्ली बुद्धिस्ट पाली भाषा में लिखे हुए टेक्स्ट कंपाइल हुए, तो इनसे जानकारी मिलती है। फिर फर्स्ट सेंचुरी सी में, एडी में अर्थशास्त्र जो है वो कंपाइल हुआ, कंपाइल हुआ अस्तित्व में कब से था? फोर्थ सेंचुरी बीसी से था। फिर शक संवत शुरू हुआ अठहत्तर बीसी में, एडी में, सी में बेसिकली, है ना। फिर पेरीप्लस ऑफ ए एर्थियन सी जो कि एक रोमन राइटर ने लिखी हुई किताब है, जिसमें हमें रोमन्स और भारतीयों के बीच में ट्रेड रिलेशंस का पता चलता है, टॉलमी की ज्योग्राफी से भारत की स्थिति का पता चलता है और भारत के साथ ट्रेड रिलेशंस का पता चलता है, ग्रीक्स और इनके रिलेशंस पता चलते हैं, ग्रीक्स का यहाँ आना और वो ट्रेड रूट और वो जो सिकंदर का रूट है, वो सब चीज़ें पता चलती हैं। फिर 319 से हमें गुप्ता एरा का पता चलता है। फिर महाभारत, रामायण और मेजर पुराणिक जो लिटरेचर है उसको कंपाइल किया गया इसी दौर में, फोर्थ सेंचुरी के आसपास के दौर में। फिर उसके बाद फोर्थ सेंचुरी एडी में हमें पहली मैनुस्क्रिप्ट्स सेंट्रल एशिया में मिलती हैं। मैनुस्क्रिप्ट्स इस दौर की मिलती हैं और इस दौर की मैनुस्क्रिप्ट्स को हम पढ़ चुके हैं। फिर फाह्यान भारत में आया फिफ्थ सेंचुरी में, गुप्ता पीरियड में। फिर प्राकृत जैन लिटरेचर फाइनली कंपाइल किया गया वल्लभी में सिक्स सेंचुरी सी में, एडी सी एक ही बात होती है। फिर ह्वेनसांग भारत में हर्षचंद्र के हर्षवर्धन के, हर्षचंद्र नहीं, हर्षवर्धन के समय, वर्धन डायनेस्टी के राजा, और उसी समय बाणभट्ट ने हर्ष चरित्र भी लिखी। फिर मुशिका वंश के बारे में अतुला ने लिखा ग्यारहवीं शताब्दी में, ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में ही विक्रमदेव चरिता लिखी गई बिल्हान ने। उसके बाद रामचरिता जो है नंदी ने, सदया कारा नंदी ने लिखी, राजतरंगिणी कल्हण ने लिखी। फिर अठारह में अशोक के Inscriptions को सबसे पहले जेम्स प्रिंसेप्स ने प्रिंसेप ने जो है रीड किया था, डिकोड किया था, डेसिफाइड किया था। ये ध्यान रखिएगा कि अशोक के जो अभिलेख हैं उनको अठारह में 19वीं शताब्दी में British civil servant James Prinsep ने डिकोड किया था, डिसिफाइड किया था। होपफुली आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट Success Plus Academy के एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा। यहाँ पे आपको एक कोर्स पूरा कराया जाएगा, इसमें कोई संदेह नहीं है, लेकिन यहाँ पे आप जाके अगर इस कोर्स को एक सिस्टमेटिक ढंग से घर बैठे तैयारी कर रहे हैं तो आप परचेस भी कर सकते हैं। जैसे मॉडर्न history का कोर्स है, वर्ल्ड history का कोर्स यहाँ पे है, बहुत अप्रोप्रिएट प्राइस में कोर्स मिलेगा आपको। सिक्स हंड्रेड अभी चल रहा है इसकी प्राइस। सिक्स हंड्रेड में आपको वीडियो लेक्चर्स तो मिलेंगे ही, साथ में इनकी पीडीएफ्स भी मिलेंगी, और पीडीएफ्स के साथ साथ आगे इसके साथ जो है कुछ टेस्ट भी अवेलेबल करवाए जाएंगे आपके एग्जाम परस्पेक्टिव से, अलग-अलग लेक्चर के हिसाब से। Okay, so thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next class.